हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का cuet wallah पर। मेरा नाम है अंकित मालवीय और आज के इस सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं भारतीय इतिहास के पार्ट 2, जिसका अध्याय नंबर 5 या थीम नंबर 5, जिसमें हम देखेंगे through the eyes of travellers perception of society 10th century to 17th century. कहने का मतलब है यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि जो भी यात्री लोग आए हैं भारत में, जो भी ट्रेवलर्स आए हैं, उनके नजरिए को जानेंगे। Then समाज के, भारतीय समाज के बारे में उनकी क्या राय रही उसके बारे में। हालांकि इसका जो हमने फर्स्ट पार्ट था वो ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, अब हम यहाँ पे सेकंड पार्ट को कवर करने वाले हैं। कई सारे कैंडिडेट्स यहाँ पे जुड़ चुके हैं, कुशल, दिलखुश, तो सभी लोग एक बार फिर से जुड़ जाइए, सारे के सारे कैंडिडेट्स यहाँ पे आ जाइए। तो ये जो टॉपिक है इसका पार्ट 1 हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, जिसमें हम जो ट्रेवलर्स भारत में आए थे इस समय पर, यानी कि 10th century to 17th century में, वैसे तो कई सारे यात्री आए हैं, लेकिन हमने उनमें से तीन महत्वपूर्ण यात्रियों के बारे में चर्चा करी थी। उनका ओके, सो यहाँ पे अर्पणा, अंशु भी जुड़ चुकी हैं। तो देखिए, ओके, दिलकुश बोल रहे हैं पाए लागू गुरुदेव, thank you Dilkush. Okay, so now what exactly we already discussed, हमने यहाँ पे ऑलरेडी क्या चीज़ों को डिस्कस कर चुके हैं कि जो यात्री पहले आए हैं उनमें से तीन लोगों के बारे में हमने बात करी थी। सबसे पहला नाम अलबरूनी का था, इसके अलावा इब्न बतूता के बारे में चर्चा कर चुके थे, और साथ ही साथ जो फ्रांसीसी यात्री आया था फ्रैंकोइस बर्नियर, जो कि रिलेटेड है फ्रांस से। ये तीन यात्री जब भारत में आए उनका बैकग्राउंड और कुछ बेसिक चीज़ों को ऑलरेडी हमने कवर कर चुके थे। So basically in this session, इस सेशन में हम किन चीज़ों के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। Good afternoon Dharmendra, Abhimanyu Pal, Raftaar Babu, okay, सभी लोगों को good afternoon, good afternoon everyone. GK with Mukesh, Ayush Akarsh, okay, नमस्ते आयुष। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने बात क्या करी थी कि उन तीन यात्रियों के बारे में तो बैकग्राउंड को समझ लिया था कि वो बेसिकली कहाँ से बिलोंग करते हैं और वो किस किस शताब्दियों में आए हैं। जैसे जो बर्नियर था वो 17th century में आया था, इब्न बतूता 14th century में आया था, और जो अलबरूनी था वो फर्स्ट वो आया था आपका 11th century में। ठीक है, okay, Radhe Radhe Shivam Kumar, Khushi Maurya, good afternoon Khushi. तो आप लोगों को इतनी बात समझ में आ गई। अब इस सेशन में हम क्या चर्चा करेंगे कि ये जो यात्री थे इन्होंने जो लेख लिखे भारत के ऊपर, जो ग्रंथ लिखे हैं, और उन ग्रंथों के अंदर भारत के जो सामाजिक स्थिति रही है, भारत की जो धार्मिक स्थिति रही, इसके अलावा जो आर्थिक स्थिति रही है, उसके बारे में जो उन्होंने वर्णन किया है और जो जो प्रॉब्लम्स उनको फेस करनी पड़ी है, इसके अलावा कई सारी रोचक चीज़ों को उन्होंने डिस्कस किया जो भारत के समाज में प्रचलन में चला करती थी। जैसे कि भारत में किस तरह से नारियल का उपयोग होता था, किस प्रकार से पान का उपयोग किया जाता था, इसके अलावा भारत में डाक व्यवस्था किस प्रकार से थी, उसको किस तरह से इब्न बतूता ने डिस्कस किया है। भारतीय जो शहर हैं जैसे दिल्ली की बात की जाए, दौलताबाद की बात की जाए, कुछ ऐसी चीज़ों को इन यात्रियों ने अपने लेखों में वर्णन किया। ठीक है, सर मेरा सिलेबस हिंदी में है। बिल्कुल रितिका, आप बिल्कुल चिंता मत करिए, हम कोशिश कर रहे हैं कि मैक्सिमम चीज़ों को हिंदी में भी डिस्कस किया जाए, ठीक है। सर एनसीईआरटी से बाहर नहीं आएगा क्या एग्जाम में? देखिए जहां तक बताया जा रहा है सिलेबस में एनसीईआरटी 12th आपका अगर हिस्ट्री डोमेन है तो एनसीईआरटी का जो 12th है वहीं से क्वेश्चन बनेंगे, तो इससे बाहर तो नहीं आना चाहिए। जहां तक लग रहा है कि इससे बाहर तो नहीं आएगा। आपको पूरी तरह से एनसीईआरटी का जो नोट्स है उन्हीं पर पूरी तरह से केंद्रित रहना, यानी कि उससे बाहर तो नहीं आएगा, जहां तक मुझे लग रहा है उससे बाहर नहीं आएगा, आपको यही पढ़ना, ठीक है। समझ गए सभी लोग? खुशी मौर्य बोल पूछ रही है सर आज लेक्चर का शेड्यूल पोस्ट क्यों नहीं किया गया, कल भी नहीं हुआ था। अच्छा पोस्ट नहीं आया था, मैं एक बार पता कर लूंगा कि पोस्ट क्यों नहीं आया है, और कोशिश करेंगे कि डेली पोस्ट आ जाए जिससे कि सभी कैंडिडेट्स को टाइम पर पता चल सके कि कौन सी क्लास, किस सब्जेक्ट की क्लास कितने बजे। ठीक है खुशी, बिल्कुल इस बात को ध्यान रखा जाएगा। Thank you for informing me. तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं जिन्हें आज के सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले आप लोग देखेंगे making sense of an alien world, Al Biruni and the Sanskritic tradition. It means एक अपरिचित संसार की समझ। Making sense of an alien word का मतलब हो जाता है एलियन, आप लोगों ने सुना होगा ना, एलियन मतलब अपरिचित, जिसके बारे में जानकारी ना हो। ओके सर, सोशियोलॉजी की क्लास कब से स्टार्ट होगी? बिल्कुल जल्दी होगी रोहन शर्मा, बिल्कुल चिंता मत करिए, ठीक है। So making sense of an alien words, it means एक अपरिचित संसार की समझ, साथ ही साथ संस्कृतिक ट्रेडिशन यानी सांस्कृतिक परंपराओं के बारे में वर्णन। इसके अलावा Ibn Battuta and the excitement of the unfamiliar, यानी इब्न बतूता और उसके द्वारा जो अपरिचित संसार की जानकारी के लिए जो उत्कंठा यानी कि जो एक्साइटमेंट है उसके बारे में चर्चा करेंगे। बर्नियर, जिसके बारे में हम ऑलरेडी जानते हैं, फ्रेंकोइस बर्नियर जो फ्रांस का यात्री था, 17th century में आया था। So Bernier and degenerate east, तो बर्नियर और अपविकसित पूर्व, क्योंकि बर्नियर ने अपने जो भी लेख लिखे हैं उसमें उसने क्या कहा है कि भारत में जो भी स्थितियां उसको मिली उसने हमेशा उनकी तुलना पश्चिम यानी यूरोप के देशों के साथ करी, और उनके साथ तुलना करते हुए भारतीय स्थितियों को, भारत के डेवलपमेंट को हमेशा क्या बताया, दयनीय बताया, पूर्व यानी पश्चिम मतलब एशिया से यूरोप से तुलना कर कर, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए डीजनरेट ईस्ट यानी अपविकसित पूर्व कहा गया है। Women slaves, sati and labours, यानी कि महिलाएं, दासी, सती और श्रमिक, ये आपके मुद्दे हैं। ये चार ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जिनके ऊपर डिस्कशन करना है। इससे पहले के हमने तीन कॉन्सेप्ट कवर कर चुके हैं, जिसमें हमने अलबरूनी, इब्न बतूता और फ्रेंकोइस बर्नियर के बैकग्राउंड को ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, ठीक है जी, समझ गए सभी लोग। तो अब यहाँ पे हम समझ लेते हैं कि सबसे पहले नंबर पे हमारे सामने क्या आ रहा है। सबसे पहले नंबर पे हमारे सामने आ रहा है making sense of an alien world, यानी अपरिचित संसार की समझ, अलबरूनी एंड सांस्कृतिक ट्रेडिशन, अलबरूनी और सांस्कृतिक जो परंपराएं हैं उनके बारे में यहाँ पे चर्चा की जाएगी, ठीक है जी। अक्षत झा ने बहुत बड़ा सा मैसेज लिख दिया है।
बिल्कुल अक्षत झा इसी में से आएगा, आपको एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि साफ तौर पर एनटीए के द्वारा ये कहा गया है कि जो एनसीईआरटी का सिलेबस है वहीं से क्वेश्चन बनेंगे, तो आपको एक्स्ट्रा जाने की जरूरत नहीं, इतना ही आप करिए। जो कि क्योंकि मैं एनसीईआरटी के ही सिलेबस को फॉलो कर रहा हूं तो आपको यहाँ पर इसी सिलेबस से ही क्वेश्चन बनने की पूरी तरह से संभावना है, ठीक है बेटा। चलो तो यहाँ पे पहला कॉन्सेप्ट देख लेते हैं, ओवरकमिंग बैरियर्स टू अंडरस्टैंडिंग, यानी कि जो बैरियर्स, जो बाधक थे उनसे किस तरह से, उन पर किस तरह से विजय प्राप्त हुई, उनसे किस तरह से उभरा गया। तो यहाँ पे बैरियर का मतलब हो रहा है बाधक, और बाधक मतलब यहाँ पे हो रहा है, इस बात से आप समझें कि अलबरूनी जब भारत आया तो भारत की सामाजिक स्थिति को समझने के दौरान उसको जो बाधाएं उत्पन्न हुई उसको उसने जो एक्सप्लेन किया है ना। जब वो भारत में आया तो कई प्रकार की बाधाएं आ रही थी जिनके कारण वो अपने जो टारगेट्स थे उनको प्राप्त नहीं कर पा रहा था, अपने ऑब्जेक्ट्स को प्राप्त नहीं कर पा रहा था। देखिए जनरली क्या होता है कि जो भी फॉरेनर्स भारत में आए, जैसे आपने इससे पहले जो थीम नंबर 4 पढ़ा था जिसमें हमने थिंकर्स, बिलीफ्स, बिल्डिंग्स की बात करी थी, कल्चरल डेवलपमेंट पढ़ा था, उसमें मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट समझाया था, ठीक है ना। एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको ये समझाया था कि जब भी कोई विदेशी यात्री भारत आते हैं या कोई ऐसे व्यक्ति भारत आते हैं या फिर ऐसे स्थान पर जाते हैं जहां की कला परंपरा या वहां के बारे में वो अपरिचित होते हैं, ठीक है ना, वहां के बारे में उनको कोई नॉलेज नहीं, वहां की संस्कृति के बारे में, तो वो उसकी तुलना किससे करते हैं, जिससे वो परिचित होते हैं। उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूं कि 18वीं 19वीं शताब्दी में जब भारत की उन स्थानों पर खुदाई की गई जो पुरातात्विक स्थल थे, तो वहां से जो मूर्तियां मिली, अब मूर्तियों में क्या था कि हमारे देश में जो देवी देवताओं की मूर्तियां बनाई जाती थी उनमें कई प्रकार, कई सारे सिर होते थे, कई सारे हाथ होते थे, शरीर इस तरह से बनाया जाता था कि आधा एनिमल का आधा ह्यूमन का। इन मूर्तियों को देखकर, अब चूंकि वो तो जानते ही नहीं थे इस परंपरा का, उनका महत्व भी नहीं समझते थे जो भी फॉरेनर्स ट्रेवलर्स या फॉरेनर्स जो विद्वान थे, तो उन्होंने उनसे जानकारी नहीं थी, तो उनकी तुलना किससे करी, जिनसे वो परिचित थे, यानी कि एंशिएंट ग्रीक जो आर्किटेक्चर आर्ट था उससे उन्होंने तुलना करी। तो सेम यहाँ पे आप समझें कि चूंकि भारतीय परंपरा से अवगत नहीं है तो उसकी तुलना किससे करेंगे, जिससे परिचित हो, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे आप समझ के रखिए कि जितने भी फॉरेनर्स आते हैं वो इस प्रकार से तुलना करते हैं हमारी परंपरा की जिससे वो परिचित होते हैं, ठीक है। अब जितने भी यात्री आए हैं उन्होंने इन बाधाओं से निपटने के लिए अलग अलग विधियां विकसित करी। Each travellers adopted distinct strategies to understand what they observed. तो उन्होंने यहाँ पे जो कुछ भी पाया उसको समझने के लिए अलग अलग स्ट्रेटेजीज बनाई, अलग अलग नीतियां बनाई, अलग अलग विधियां बनाई, ठीक है। Alberuni for instance was aware of the problem inheritance in the task he had set himself. तो अलबरूनी जिसके अपने कुछ लक्ष्य थे, अपने कुछ उद्देश्य थे, और उन उद्देश्यों के को प्राप्त करने के लिए जो समस्याएं थी उनसे वो पूरी तरह से परिचित था, ठीक है। जो भी उसके टारगेट्स थे भारत के समाज को जानने के और समझने के, उनमें आने वाली जो भी प्रॉब्लम्स थी, समस्याएं थी, उनसे वो पूरी तरह से परिचित था, ठीक है, अलबरूनी। तो यहाँ पे उसने जो जो प्रॉब्लम्स या जो जो बाधक उसके सामने उत्पन्न हुए उसको उसने आइडेंटिफाई किया। देखिए, ही डिस्कस्ड सेवरल बैरियर्स, उसने कई प्रकार के बाधकों को डिस्कस किया अपने ग्रंथों में। That he felt obstructed understanding, जो उसकी समझ के सामने बाधा उत्पन्न कर रहे थे। तो क्या क्या बाधक थे, क्या क्या ऑब्स्टिकल्स थे इसके सामने, उनको मैं बता दूं। सबसे पहले नंबर पर आता है जो उसके सामने सबसे बड़ी बाधा थी वो क्या थी, वो थी भाषा। हालांकि अलबरूनी भारत में जो भाषाएं चल रही थी उससे अवगत था, लेकिन लैंग्वेज बहुत बड़ा बैरियर था, क्योंकि उसकी जानकारी के जो सोर्स थे, देखिए भारत के समाज के बारे में जानकारी के लिए उसका जो सोर्स था वो भारतीय धार्मिक ग्रंथ थे, यानी वेद, पुराण, है ना, ये सारे जो ग्रंथ थे, पतंजलि का महाभाष्य, इनके माध्यम से वो भारतीय समाज को समझने की कोशिश कर रहा था। तो भाषा सबसे बड़ा यहाँ पे बैरियर बन गया। पहला बैरियर आप लोग देख रहे हैं, the first amongst these was language. कौन सी भाषा? संस्कृत। अब संस्कृत के बारे में अलबरूनी ये बोलता है कि भाई संस्कृत भाषा जो थी वो अत्यंत ही, इसे समझना अत्यंत ही कठिन कार्य था। ये अरबी और फारसी भाषा की तरह उतनी आसान नहीं थी, ठीक है ना। यहाँ पे एक शब्द कई सारी वस्तुओं को इंडिकेट करते थे, ठीक है। तो इस तरह की कई सारी प्रॉब्लम्स थी, उन्हें प्रॉपर तरीके से अगर हम सेपरेट ना करें, संकेतकों का उपयोग ना करें, तो इनके मतलब को समझ पाना काफी कठिन होता है, क्लिष्ट होता है। तो यहाँ पे एक चीज तो आ जाती है भाषा, जिसके जो उसकी अंडरस्टैंडिंग को बिल्ड करने में एक बाधा बनती है। तो भाषा की बात कर ली। दूसरे, और भाषा कौन सी? संस्कृत, ठीक है। सेकेंड नंबर पे आप लोग देखेंगे, the second barrier is identify was the difference in religious beliefs and practices. दूसरी जो बाधा उसके सामने उत्पन्न हुई वो धार्मिक विभेदता और साथ ही साथ परंपराओं में अंतर, या जो प्रथाएं हमारे समाज में चलती थी उनमें अंतर था। जिस समय अलबरूनी भारत में आया उस समय पर ब्रॉडली अगर बात की जाए तो भारत में हिंदू धर्म था, उस समय पर भारत में जैन धर्म और बौद्ध धर्म था। तो भारत के अंदर अलग अलग धर्म को मानने वाले लोग रहा करते थे और उसी अनुसार उनकी प्रथाएं और परंपराएं भी अलग अलग हुआ करती थी। तो दूसरा जो उसके सामने बाधक बना वो क्या बना कि अलग अलग धर्म और अलग अलग धार्मिक परंपराएं या प्रथाएं, ठीक है, जो उसको समझने में काफी ज्यादा बाधा उन्होंने पैदा करी। तीसरे नंबर पे जो आता है वो आता है अभिमान, यानी लोगों के अंदर कुछ ऐसी चीजें थी जिसके कारण उसके सामने एक प्रॉब्लम उसको फेस करना पड़ी। The self observation यानी आत्म अवशोषण and consequent insultery, it means परिणामी जो कुटिलता थी भारत के लोगों के अंदर, वो उसके लिए तीसरी बाधा के रूप में संगठित होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे उसके अनुसार स्थानीय आबादी के आत्म अवशोषण और परिणाम स्वरूप संकीर्णता ने तीसरी बाधा का गठन किया। इस तरह से आप ये दो ध्यान रखें, दो काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। दो महत्वपूर्ण चीजें हैं, सबसे पहला लैंग्वेज और दूसरे नंबर पर क्या आ जाता है कि जो डिफरेंसेस थे रिलीजन और रिलीजियस प्रैक्टिसेस में, ठीक है। तो ये दो बड़े बैरियर इसके सामने उभर कर आए, ठीक है। लेकिन इसके बावजूद आप लोग देखेंगे कि इसने उन ब्राह्मणिकल ग्रंथों के माध्यम से ही भारतीय समाज को अध्ययन करने की कोशिश की है जिसके बारे में ये बोल रहे हैं, उसी के माध्यम से इसने क्या क्या किया है, अपने भारतीय समाज को समझने की कोशिश करी है, जैसे कि वेद, पुराण, रामायण, महाभारत, पतंजलि के द्वारा लिखा गया ग्रंथ महाभाष्य, इसके अलावा मनुस्मृति, उन्हीं में बताई गई बातों को अपने ग्रंथ के अंदर इसने शामिल किया है, उद्धृत किया है। सभी लोगों को इतनी बात समझ में आ गई है। तो इनके सामने जो प्रॉब्लम्स आई है भारत के समाज को समझने में, वो तो ये हो गई कि भाषा, दूसरा जो डिफरेंसेस हैं रिलीजियस बिलीफ्स और प्रैक्टिसेस में, और तीसरा है self absorption and consequent insultory of population. लेकिन इसके बावजूद उन्होंने जो उपयोग किया है अपनी चीजों को समझने के लिए, वो भारत के ही जो धार्मिक ग्रंथ है, संस्कृत या ब्राह्मणों के द्वारा लिखे गए ग्रंथ हैं, उन्हीं का यूज किया गया। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे अलबरूनी संस्कृत को किस प्रकार से डिस्क्राइब कर रहा है उसका एक सोर्स आप लोग देखेंगे, उसके बारे में आप लोग एनसीईआरटी में देख सकते हैं। A language with an enormous range, यानी कि एक भाषा जिसकी रेंज काफी ज्यादा विस्तृत है, जिसकी रेंज काफी ज्यादा बड़ी है। तो अब अलबरूनी संस्कृत को किस प्रकार से एक्सप्लेन करता है अपने ग्रंथ के अंदर, उसको यहाँ पे हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। देखिए, if you want to conquer this difficulty, यदि आप इस समस्या से उभरना चाहते हैं तो ये अत्यंत ही कठिन कार्य है। समस्या से उभरने का मतलब है अगर संस्कृत भाषा को समझना है तो ये काफी कठिन टास्क होगा, काफी कठोर कार्य होगा। ठीक है, you will not find it easy, यानी बहुत सरल काम नहीं होगा। ठीक है, because the language is of an enormous range, क्योंकि इस भाषा का जो भाषा की जो रेंज है वो काफी ज्यादा इनॉर्मस है, काफी ज्यादा विस्तृत है। ठीक है, जिस प्रकार से हम बात करते हैं अरबी या फारसी भाषाओं की, उसी तरह से both in words and inflections sometimes like in the Arabic calling one and the same. मतलब ये यहाँ पे बोला जा रहा है कि चाहे शब्द हो चाहे अभिव्यक्ति हो, सभी की जो रेंज है वो काफी ज्यादा विस्तृत है, और कई बार एक वस्तु को दर्शाने के लिए कई शब्दों का प्रयोग किया जाता है और कई बार एक शब्द के माध्यम से कई सारी वस्तुओं को दर्शाया दिया जाता है। तो इनमें अगर आपको डिफरेंस समझना है तो उसके लिए प्रॉपर तरीके से संकेतक का उपयोग करके आप इनके डिफरेंस को समझ सकते हैं। यानी कि यहाँ पे ब्रॉडली तरीके से समझाने की कोशिश की गई है कि संस्कृत भाषा के बारे में उसके क्या विचार थे, कि संस्कृत भाषा कितनी ज़्यादा कठिन हो सकती है और उसको अगर आपको समझना है तो उसमें ये सारी प्रॉब्लम्स आप फेस कर सकते हैं। ये भी अरबी और फारसी की तरह उतनी ज़्यादा सरल नहीं है। इसमें एक शब्द के माध्यम से कई सारी वस्तुओं को दर्शाया जा सकता है, एक्सप्लेन किया जा सकता है, और एक शब्द कई वस्तुओं को एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पे होता है। उसके लिए आपको प्रॉपर तरीके से संकेत, जैसे कॉमा वगैरह यूज करते हैं ना, वो सब यूज करके आपको चीजों को समझना होगा। ठीक है, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। Next, Al-Biruni's descriptions of the caste system. अब अलबरूनी ने भारत की जो कास्ट सिस्टम थी, भारत की जो जाति व्यवस्था थी, उसके बारे में अलबरूनी के क्या कथन है, उसके बारे में अलबरूनी ने क्या कहा है, उसको समझते हैं। ठीक है, कास्ट सिस्टम को यानी जाति व्यवस्था को आप सभी जानते हैं कि भारत में उस समय पर जो कास्ट सिस्टम था, जो जाति व्यवस्था थी, उसमें वर्ण सिस्टम का काफी ज्यादा प्रयोग किया जाता था। वर्ण सिस्टम मतलब कि चार वर्ण हुआ करते थे, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, आप सभी लोग जानते हैं, एंशिएंट में हमने काफी बार डिस्कस किया है। तो ये जो वर्ण सिस्टम था उसके बारे में हम समझते हैं। इसके अलावा अपवित्र यानी कि जो इस प्रकार के जो चीजें हैं उसको भी समझते हैं। तो ये सारी चीजों के बारे में भी इसने यहाँ पे डिस्कस किया। ठीक है, चलो Alberuni tried to explain the caste system by looking for parallel in the other societies. अब अलबरूनी ने भारत के सामाजिक वर्ग को समझाने के लिए जो पैरेलल वर्ड था, जो उस समय की समकालीन जो समाज था उसका उपयोग करने की कोशिश की, उसको समझने की कोशिश की। और उसने साथ ही साथ ये बताया कि जो सामाजिक वर्ग थे वो सिर्फ भारत तक ही सीमित नहीं थे, बल्कि अन्य देशों के अंदर भी या अन्य क्षेत्रों के अंदर भी सामाजिक वर्ग विकसित हुए थे। वहीं अगर बात की जाए फर्सिया के समाज की या फारस के society की, तो उसने ये बताया कि फारस के अंदर भी समाज का जो वर्गीकरण है वो चार भागों में किया गया है। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे अलबरूनी ने अन्य समाजों में समानताएं देखकर जाति व्यवस्था को समझाने की कोशिश की, यानी कि अन्य जो सोसाइटीज थी उनको समझकर भारत की जाति व्यवस्था को एक्सप्लेन करने की कोशिश की, ठीक है। He noted that in ancient Persia, साथ ही उसने ये बताया कि जो एंशिएंट पर्सिया था, जो प्राचीन फारस था, वहां पर भी समाज का वर्गीकरण किया गया था, वहां पे भी सामाजिक वर्ग विकसित हुए थे। यानी कि ये जो सामाजिक जो वर्गीकरण था, जो सामाजिक वर्ग थे, वो भारत तक ही सीमित नहीं थे। अब जो एंशिएंट पर्सिया में इन्होंने बताया, एंशिएंट पर्सिया के बारे में जो इन्होंने बताया, अगर हम उनकी बात करें तो यहाँ पे भी समाज के चार वर्ग इन्होंने एक्सप्लेन किए, जिनके नाम आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। पहले नंबर पर आप लोग देख रहे हैं नाइट्स एंड प्रिंसेस, यानी कि जो घोड़ों पर जाने वाले जो लोग होते हैं वो, then princess यानी कि जो राजकुमार होते हैं उनका एक वर्ग हुआ करता था, यानी जो एलिट कम्युनिटी है, ठीक है, घुड़सवार और जो राजकुमार है एक्सेट्रा। इसके अलावा भिक्षु और पुजारी यानी पुरोहित, लायर्स, इस तरह के दूसरे वर्ग को इसने इंगित किया है। तीसरे चिकित्सक, astronomers and other scientist, it means चिकित्सक, खगोल शास्त्री या खगोलविद और वैज्ञानिक। और चौथे नंबर पर या अंतिम जो वर्ग था फारस में, वो थे किसान और शिल्पकार। इस तरह से अलबरूनी ने भारतीय समाज की जो तुलना करी है वो अन्य समकालीन समाजों से करते हुए बताया कि भाई फारस में इस तरह से चार वर्ग हुआ करते थे और ये वर्गीकरण सिर्फ भारत तक ही सीमित नहीं था, अन्य समाजों में भी वर्गीकरण किया गया था। सभी लोगों को इतनी बात समझ में आ गई। तो अब वो एग्जाम में आपसे पूछ सकता है कि अलबरूनी के द्वारा एंशिएंट पर्सिया के कितना की समाज में जो वर्गीकरण किया गया वो कितने भागों में किया गया या फिर वो वर्ग कौन कौन से हैं। तो आपको ये चीज को थोड़ा ध्यान देना है यहाँ पे, ठीक है, कि अलबरूनी ने किस तरह से एक्सप्लेनेशन किया है, इंडियन society को किस तरह से कंपेयर किया है और साथ ही साथ पर्शियन society के कितने क्लासिफिकेशन यहाँ पे एक्सप्लेन किए हैं। सभी लोगों को बात समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे उसने ये भी बताया कि पर्सिया का जो society है या इस्लाम रिलीजन जो है उसमें सभी को समानता के साथ देखा जाता है, उसमें लोगों के साथ भेदभाव नहीं किया जाता, भले ही उनमें धार्मिक प्रथाओं को लेकर भिन्नताएं हों, लेकिन लोगों को समानता के साथ देखा जाता है, ठीक है। ये चीज भी उन्होंने वहां पर एक्सप्लेन करी है अपने ग्रंथ के अंदर। In spite of this acceptance of the Brahmanical description of the caste system, Al-Biruni disapproved of the notion of pollution. अब देखिए, भारतीय जो सामाजिक व्यवस्था थी उसके अंदर अपवित्रता की जो मान्यता थी वो काफी ज्यादा प्रचलन में चला करती थी। अपवित्रता की मान्यता यानी कि अपवित्र हो जाना, ठीक है, किसी को छू लेने से या किसी चीज कुछ कार्य ऐसा कर लेने से अपवित्रता का जो कॉन्सेप्ट था भारतीय समाज में प्रचलन में था।
अब ये जो अलबरूनी था उसने भारत में चलने वाले इस ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन, यानी कि ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग जो कास्ट, देखिए जो कास्ट सिस्टम था ना, भारत की जो जाति व्यवस्था, ये जो वर्ण व्यवस्था थी, वो ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन यानी ब्राह्मणिकल जो परंपरा है, ब्राह्मणों की जो परंपरा उसके आधार पर आधारित था। उसको उन्होंने एक्सेप्ट किया, उसको मान्यता दी कि भाई हम इस जाति व्यवस्था जो ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन के ऊपर बेस्ड है इसको मान्यता देते हैं। लेकिन उन्होंने किस चीज को मान्यता नहीं दी कि अपवित्रता की जो मान्यता है, जो पॉल्यूशन का जो नोटेशन यानी अपवित्रता की जो धारणा है, इसको वो अपनी तरफ से मान्यता नहीं देते हैं। क्यों नहीं देते हैं उस चीज को अगर हम देखें कि उसको उन्होंने, उसके बारे में उन्होंने क्या कहा। देखिए इनका ये मानना है, अलबरूनी का ये कहना है कि कोई भी चीज अगर अपवित्र हुई है तो वो कंटिन्यू ये प्रयास करती है, लगातार ये प्रयास करती है कि वो पवित्र हो सके। अगर कोई चीज अपवित्र हुई है तो वो लगातार ये प्रयास करती है कि वो पवित्र हो सके। ठीक है, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स उन्होंने बताए, जैसे कि सूर्य का जो प्रकाश है वो वायु यानी हमारे वातावरण में चलने वाली जो हवा है उन्हें पवित्र करता है। उसी प्रकार समुद्र के अंदर जो नमक है वो समुद्र के पानी को अपवित्र होने से रोकता है। तो इस प्रकार से अपवित्रता का जो कॉन्सेप्ट, जो मान्यता है, ये प्राकृतिक रूप से सही नहीं है, ये नेचुरली करेक्ट नहीं है, ये अलबरूनी का कहना था यहाँ पे। ठीक है, आप लोगों को बात समझ में आ गई होगी कि बेसिकली अलबरूनी ने भारतीय समाज के अंदर जो अपवित्रता की मान्यता है उसको किस प्रकार से यहाँ पे मान्यता नहीं दी है और उसको किस प्रकार से यहाँ पे समझाने की कोशिश की है। ठीक है, तो ये चीज आप लोग ध्यान रखें, ये कॉन्सेप्ट यहाँ के इसके ऊपर से क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में कि सूरज हवा को साफ करता है, यानी कि the sun cleanses the air, और the salt in the sea prevent the water from becoming polluted, यानी कि समुद्र के अंदर जो नमक है वो समुद्र के पानी को पॉल्यूटेड होने से रोकता है, बचाता है। अब ये बातें, ये कथन किसके द्वारा मेंशन किए गए हैं, इस प्रकार से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेगा। तो आपका आंसर क्या होगा? अलबरूनी। क्या होगा? अलबरूनी। अलबरूनी ने ही अपने लेखों के अंदर भारतीय समाज में जो अपवित्रता की मान्यता है उसको किस प्रकार से एक्सप्लेन किया है, ये चीज आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है। ठीक है, क्वेश्चन इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। The conception of social pollution in strict to caste system was according to him contrary to the law of nature. तो जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक प्रकार से प्रकृति के खिलाफ है। इन्होंने ये माना कि जो अपवित्रता की मान्यता है भारतीय समाज में, ये एक प्रकार से प्रकृति के क्या है, अगेंस्ट है, against contrary to law of nature. ठीक है, Alberuni descriptions of the caste system was deeply influenced by the, अब देखिए जैसे मैंने आपको कहा कि ये इस तरह से इन्होंने भारत में जो जाति व्यवस्था है उसका वर्णन किया, उसको एक्सप्लेन किया, लेकिन अलबरूनी के द्वारा भारतीय समाज को जो एक्सप्लेनेशन किया गया था, उसका जो वर्णन किया गया था, वो पूरी तरह से उन ब्राह्मणिकल ग्रंथों के ऊपर आधारित था। उसका उसने गहनता के साथ अध्ययन किया था जिन्हें ब्राह्मणों के द्वारा लिखा गया था। यानी कि ये पूरी तरह से ब्राह्मणों के द्वारा जो रूल्स रेगुलेशंस समाज के लिए निर्धारित किए गए थे उन पर आधारित था। यानी इसका जो सोर्स था ना अल्बरूनी का, उसने कई सारे धार्मिक संस्कृत के ग्रंथों को पढ़ा है। इसका जो सोर्स है इंफॉर्मेशन का भारतीय समाज का, वो संस्कृत के ग्रंथ हैं, और उन संस्कृत ग्रंथों को किसके द्वारा लिखा गया है? ब्राह्मणों के द्वारा लिखा गया। तो ब्राह्मणों के जो रूल्स हैं समाज के लिए, वो एक प्रकार से उनको इसने क्या किया है, रीड किया है। लेकिन वास्तविकता थोड़ी अलग थी। वास्तविक समाज में उतने ज्यादा कठिन रूल्स रेगुलेशंस नहीं थे। जो ग्रंथों में लिखे गए थे वो ब्राह्मणों की जो दृष्टिकोण थे उसके बेसिस पर लिखे गए ग्रंथ थे, लेकिन समाज में उतनी ज्यादा कठिनता, उतनी ज्यादा कठोरता नहीं थी। ऐसा यहाँ पे समझने की आपको कोशिश करना, ठीक है। सभी लोगों को बात क्लियर हो गई होगी। यहाँ पर आप लोग एनसीईआरटी में देख सकते हैं, इसी प्रकार से चीजों को एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है कि अल्बरूनी ने यहाँ पे भारतीय सामाजिक व्यवस्था या कास्ट सिस्टम या वर्ण व्यवस्था के बारे में क्या यहाँ पे चीजों को बताता है और उसको हमें किस तरह से समझना है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, Al-Biruni's description on the caste system was deeply influenced by his study of normative Sanskritic text, ठीक है। तो जो संस्कृत के टेक्स्ट हैं उसके ऊपर उसका जो पूरा पूरा का पूरा जो ग्रंथ है, उसका जो पूरा का पूरा जो इंफॉर्मेशन है वो संस्कृत के ग्रंथों के ऊपर आधारित, ठीक है जी। सभी लोगों को इतनी बात समझ में आ गई होगी। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अगला जो यात्री है उसके बारे में अब चर्चा की जाएगी, जिसका नाम है इब्न बतूता, ठीक है। Ibn Battuta the excitement of the unfamiliar, यानी कि अपरिचित के प्रति, अपरिचित को समझने की उत्कंठा, यानी कि अत्यधिक रूप से एक्साइट होना, किसको समझने के लिए? अपरिचित, जिसके बारे में नॉलेज नहीं हो। इसके पहले ना एक जो सोर्स है, आप लोग एक सोर्स को ध्यान रखेंगे जिसमें हम बात करेंगे किसके बारे में, वर्ण सिस्टम या वर्ण व्यवस्था के बारे में। तो वर्ण व्यवस्था के बारे में भी काफी एक्सप्लेन किया है अल्बरूनी ने। आप सोर्स देख सकते हैं, एनसीईआरटी में आपको सोर्स मिलेगा, जिसमें अल्बरूनी जो वर्ण सिस्टम है उसको एक्सप्लेन करते हुए जो चारों वर्ण है उसको समझा रहे हैं। चारों वर्ण के अंदर उसने सबसे पहले ब्राह्मण वर्ण के बारे में बताया, और ये भी कहाँ से ये उद्धरण लिया गया है अल्बरूनी के द्वारा, तो वही जो संस्कृत के ग्रंथ है उन्हीं में से, उसी में से उसने बताया कि भाई सबसे पहला जो सबसे हाईएस्ट सोसाइटी का सबसे पहली जो कैटेगरी है वो ब्राह्मण है, जो कि ब्रह्मा, जिसे कि शक्ति या फिर प्रकृति का ही दूसरा रूप माना गया, उनके सिर से या उनके हेड से उनकी उत्पत्ति हुई है। इसके अलावा क्षत्रिय, इसीलिए उन्हें समाज में सबसे ज्यादा प्रमुख माना गया है। इसके अलावा दूसरी बात की जाए क्षत्रियों की, तो उन्हें ब्रह्मा की भुजाओं से उत्पन्न हुआ माना गया है। तीसरे नंबर पे हम वैश्य की बात करें तो उन्हें जंघाओं से उत्पन्न माना गया है ब्रह्मा की, और चौथे नंबर पर है वैश्य, सॉरी चौथे नंबर पर है शूद्र, जो कि चरणों से या पैरों से उत्पन्न माना गया है। और ये चारों ही वर्ग समाज में एक साथ मिलकर रहा करते थे। इस तरह के जो लेख हैं, इस प्रकार के जो सोर्स हैं आपको एनसीईआरटी में मिलेंगे कि किस प्रकार से उन्होंने वर्ण सिस्टम को एक्सप्लेन किया। अब हम बात करेंगे दूसरे नंबर पर इब्न बतूता। इब्न बतूता जो कि कहां से आया था, तो आप सभी जानते हैं इब्न बतूता मोरक्को से आया था। मोरक्को कहां पर है, तो अफ्रीका का जो पूर्वी, अफ्रीका का जो एकदम पश्चिमी छोर आता है, उत्तर और पश्चिमी छोर, वहां से पर ये देश है मोरक्को, वहां का ये यात्री था। अब इब्न बतूता की बात की जाए तो इसने इसके कुछ चीज़ों को यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं। बाय the time, अच्छा जिस समय इब्न बतूता आया था, और आप सभी जानते हैं कि ये लगभग 14th century में आया था, 1333 के अराउंड ये दिल्ली पहुंचा था। तो इब्न बतूता जो 14th century में आया भारत में, इस समय पर भारतीय उपमहाद्वीप पूरी तरह से जो नेटवर्क है, भारत का जो संचार है वो पूरी तरह से डेवलप हो चुका था। यानी कि भारत की जो सूचना है, भारत का जो सिस्टम है, नेटवर्क सिस्टम है, कम्युनिकेशन सिस्टम है, वो काफ़ी डेवलप हो चुका था। भारत में उत्तर की ओर अगर देखा जाए तो चीन और पूर्व नॉर्थ वेस्ट की बात करें, उत्तर पश्चिम की बात करें तो अफ्रीका और यूरोप तक भारत का जो नेटवर्क है वो बिल्ट हो चुका था उस समय पर, जिस समय पर इब्न बतूता भारत आया था। और इब्न बतूता आप सभी जानते हैं 14th century में आया, तो तब तक भारत में काफी ज्यादा जो नेटवर्क है वो बिल्ड हो चुका था और एक्सपांड हो चुका था। ठीक है, पहला पॉइंट तो आप लोग ये ध्यान रखें। By the time of Ibn Battuta arrived in Delhi, the subcontinent was part of a global network, यानी ग्लोबली वैश्विक रूप से हमारा जो नेटवर्क है वो बिल्ड हो चुका था इस समय पर of communication. As we have seen Ibn Battuta himself, अब इब्न बतूता स्वयं भारतीय उपमहाद्वीप के कई स्थानों पर घूमा फिरा, बड़े बड़े शहरों में, नगरों में, इसके अलावा जो धर्म स्थल थे, मंदिर वगैरह थे, इब्न बतूता ने एक्सटेंसिवली यात्रा करी है, यानी एक्सट्रीम लेवल पर भारत के अलग अलग स्थानों पर घूमा है। अगर वो दिल्ली में आया तो दिल्ली के अलावा दौलताबाद भी गया, दक्षिण भारत में भी गया, इवन मालदीव, श्रीलंका जैसे देशों में भी गया, इंडोनेशिया के आइलैंड पर भी गया और चीन भी गया। तो इब्न बतूता ने भारत में एक्सटेंसिव ट्रेवलिंग की है, अलग अलग स्थानों पर घूमा फिरा है, कई प्रकार के पूजा स्थलों पर गया है, कई सारे नगरों के अंदर जाकर वहां की परंपराओं को देखा, वहां के विश्वव्यापी जो परंपराएं हैं उसका उसने उपभोग किया। और इनमें जो डिस्कशन होता था इसमें उसने समझा कि लोग बाग अरबी, फारसी, तुर्की, संस्कृत अन्य भाषाओं के माध्यम से एक दूसरे के बीच में विचारों का और चीज़ों का आदान प्रदान करते थे, यानी लोग एक दूसरे के साथ डिस्कस करके एक दूसरे की सूचनाओं और विचारों को एक दूसरे में ट्रांसफर किया करते थे। इन चीज़ों से ये पूरी तरह से अवगत था। कौन? इब्न बतूता। भारत में बड़े लेवल पर ये ट्रेवल किया था। ठीक है, इब्न बतूता सर हिंदू था या मुस्लिम? ऑब्वियसली दिलखुश यहाँ पे पूछ रहे हैं। इब्न बतूता एक मुस्लिम ही था, एक इस्लाम रिलीजन का फॉलोअर ही था, क्योंकि मोरक्को से आया था, वहां पर इस्लाम रिलीजन को ही फॉलो किया जाता था। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे ऑब्वियसली क्योंकि हिंदू धर्म तो इंडिया में ही था उस समय पर, और इब्न बतूता इस्लामिक कंट्री से आया है या फिर उस एरिया से आया है जहाँ पे इस्लाम धर्म को ही फॉलो किया जाता है, तो इब्न बतूता भी एक इस्लाम रिलीजन का फॉलोअर ही था। और जिस समय पर यह आया उस समय पर भारत में मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था। मोहम्मद बिन तुगलक जो तुगलक वंश का दूसरा सुल्तान था, ठीक है, जिसके बारे में भारतीय इतिहास में यह कहा जाता है कि अत्यंत ही सनकी किस्म का राजा था, लेकिन इसके द्वारा जो डिसीजंस लिए गए, जो निर्णय लिए गए, वो उस समय के अनुसार नहीं थे, ठीक है ना।
वो डिसीजन आज के लिए तो सही है लेकिन उस समय पर सही नहीं थे जिस समय वो इन डिसीजन, जैसे कि उसने सांकेतिक मुद्रा शुरू कर दी। अब सांकेतिक मुद्रा आज के समय पर काफी प्रचलन में होती है, जैसे कि 500 का नोट, तो सांकेतिक मुद्रा उस समय पर उसने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन कर दिया। कई प्रकार के ऐसे आर्म्ड कैंपेन कर दिए, कैपिटल को ट्रांसफर कर दिया था दिल्ली से दौलताबाद जो महाराष्ट्र में आता है कि भाई केंद्र, राजधानी केंद्र में होना चाहिए, राज्य के केंद्र में होना चाहिए। इस तरह के कई डिसीजन उसने ले लिए थे और वो डिसीजन फेल हो गए थे। तो इस कारण उसे सनकी या पागल किस्म का राजा माना जाता था, लेकिन वो उस समय का सबसे ज्यादा योग्य और पढ़ा लिखा शासक था, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे हम बात करें मोहम्मद बिन तुगलक के समय पर आने वाले इब्न बतूता की। As we have seen that Ibn Battuta himself travelled extensively through these lands, यानी भारतीय उपमहाद्वीप के बड़े हिस्से पर इसने यात्राएं करी हैं, चीजों को समझा है, अलग अलग श्राइन्स पर गया है, लोग बाग एक दूसरे के साथ आइडियाज को या और इन्फॉर्मेशन को एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, कहानियां जो डिस्कस की जाती है उसके बारे में इसको इंफॉर्मेशन है। लोग कहानी किस्सों को एक दूसरे के साथ डिस्कस करते थे। इन कहानियों में उन लोगों का वर्णन किया जाता है जो अपने धर्म के प्रति काफी ज्यादा प्रमुख थे। ऐसे राजा महाराजाओं का जिक्र किया जाता था जो काफी क्रूर भी हो सकते थे और अच्छे भी हो सकते थे। आम पुरुष और महिलाओं का जिक्र होता था। तो इस प्रकार से ये जो कहानियां थी वो लोगों के बीच में डिस्कस की जाती थी। इन चीजों को ये अब से ये पूरी तरह से अवगत था, ठीक है, जानता था। This included stories about men noted for their piety kings। ये जो मैंने अभी आपको बताया कि इनके बीच में जो विचार विमर्श डिस्कशन लोगों के बीच में जो होता था उसमें कई प्रकार की स्टोरीज, कहानियां लोगों के बीच में फेमस थी, जिसमें कि कई ऐसे लोग हुआ करते थे जो अपने धर्म के प्रति काफी ज्यादा प्रमुख थे, फेमस थे। ऐसे राजा महाराजाओं का जिक्र होता था, आम लोगों के बारे में जिक्र किया जाता था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। यहाँ पे इब्न बतूता के, देखिए इब्न बतूता के द्वारा, उसके द्वारा जो चीजों का चित्रण किया गया है ना, इब्न बतूता के द्वारा भारतीय समाज का जो चित्रण किया गया है उसमें एक खास विधि का उसने उपयोग किया, ठीक है। क्या खास विधि का उसने उपयोग किया? इसमें उसने उन चीजों को काफी ज्यादा अच्छे से रेखांकित किया जो उसके पाठकों के लिए, उसके लिसनर्स के लिए काफी ज्यादा अपरिचित थी, ठीक है। और वो वो जब उस चीज को रीड करेंगे, उसके लेखों को जब पढ़ेंगे तो उनके मन के अंदर एक अट्रैक्शन पैदा करेगी, एक आकर्षण पैदा करेगी। जैसे मान लो कि आज अगर आप कोई ग्रंथ पढ़ते हैं, कोई बुक अगर पढ़ते हैं, अगर आपको उसके अंदर सेम चीज मिलती है जो हमारे देश में चल रही है तो आपके अंदर कोई अट्रैक्शन नहीं आएगा। लेकिन अगर आपने कोई ऐसी चीज पढ़ ली जो आपके देश में तो चल रही है लेकिन दूसरे देश में नहीं चलती है, तो एक अट्रैक्शन पैदा होगा। तो इसने उन चीजों को काफी अच्छे से रेखांकित किया या उसको आइडेंटिफाई किया जो कि थोड़ी सी इंटरेस्टिंग थी या जो थोड़ी सी अलग थी उनकी तुलना में, ठीक है, जहां से वो आए थे उनकी तुलना में थोड़ी सी अलग थी, ठीक है। Good afternoon Mohammad Parvez AIIMS से जुड़ चुके हैं यहाँ पर। तो आप लोगों को मुझे लग रहा है बात समझ में आ गई होगी कि इन्होंने अपने जो चित्रण की विधि है उसमें इन चीज़ों को थोड़ा आइडेंटिफाई किया जो कि थोड़ी सी अपरिचित थी, जो कि थोड़ी सी अलग थी, जो कि थोड़ी सी स्पेशल थी। जैसे कि पान या फिर जो नारियल है, जो भारत के समाज में नारियल का उपयोग होता था, पान का उपयोग होता था, उसको उसने काफी अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश की। इससे क्या होगा कि देखिए वो जो ग्रंथ लिख रहा है वो किसके लिए लिख रहा है, कौन उनको पढ़ेगा, तो इंडिया में तो लोग पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, लेकिन जो अरब देश हैं, जो मोरक्को के लोग हैं, जब वो उसको पढ़ेंगे तो उनके अंदर एक इंटरेस्ट आएगा कि अच्छा ये चीजें यहाँ पे चलती हैं। ये बात को आपको समझना। देखिए तो यहाँ पे किस प्रकार से इसने कोकोनट को, कोकोनट का मतलब क्या होता है, नारियल को किस प्रकार से एक्सप्लेन किया, ठीक है, नारियल यानी कोकोनट को। तो यहाँ पे the following is how Ibn Battuta describe the coconut, किस प्रकार से इब्न बतूता कोकोनट यानी नारियल को एक्सप्लेन करता है, ठीक है। This trees are among the most peculiar trees in kind of the most astonishing in habits, यानी ये बोल रहे हैं कि ये जो वृक्ष है नारियल का, ये प्रकृति में पाया जाने वाला अत्यंत ही रोचक या एक विशेष प्रकार की वनस्पति है, यानी एक बहुत ही अलग टाइप का, बहुत ही स्पेशल टाइप का क्या है, वृक्ष है, किसका, नारियल का, ठीक है। अमेरिका टाइम मशीन बना लेता तो हम उनकी बुक्स ही पढ़ेंगे, क्योंकि अगर इंडिया में नहीं हुआ होगा तो। अच्छा, तो दिलखुश ने यहाँ पे काफ़ी लेंदी सा कमेंट लिख दिया है। <coughs> ठीक है, नेक्स्ट। तो सबसे पहले तो क्या कहा कि ये जो पेड़ है, ये जो वृक्ष है, ये काफ़ी ज़्यादा क्या है, रोचक है, स्पेशल है, डिफरेंट टाइप का वृक्ष है, ठीक है। They look exactly like the date palms, यानी कि ये लगभग लगभग ना खजूर का जो पेड़ होता है उसी की तरह दिखाई देता है। अब आपको पता है नारियल का पेड़ और खजूर का पेड़ लगभग सेम ही होता है, बस डिफरेंस क्या है कि नारियल के पेड़ में नारियल लग रहा है, खजूर के पेड़ में खजूर लग रहा है। यही बात इन्होंने बहुत ही साधारण तरीके से लिखा गया है, कोई स्पेशल चीजें नहीं बताई है, ठीक है। तो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, without any difference between them except that the one produce nuts, यानी कि एक से खजूर उगते हैं as its fruits and the other produce dates, और दूसरे से क्या होते हैं, अच्छा एक से नारियल उगते हैं और दूसरे से क्या उगते हैं, खजूर उगते हैं, डेट्स उगते हैं, ठीक है। The nut of coconut trees resembles a man's head. अब यहाँ पे जो नारियल है उसकी तुलना उन्होंने मानव के सिर से कर दी है। जिस प्रकार मानव के सिर में दो आंखें होती हैं, उसकी तुलना उसने करी कि भाई ये जो नारियल है इसमें भी दो ऐसे, आपने देखा होगा ना नारियल में इस तरह से पॉइंटर्स होते हैं, तो उसकी तुलना आंखों से कर दी। उसके जो बाल होते हैं, जो नारियल के जो वो होते हैं वो बाल वगैरह, उसकी तुलना, यानी कि जो नट है, जो कोकोनट है, उसकी तुलना उन्होंने किससे करी, मानव के सिर से करी। बहुत ही ईजी सी चीज़ है, इसमें कोई भी ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं होगी समझने में, ठीक है। कितने सब्जेक्ट से दे सकते हैं, यहाँ पे पूछा जा रहा है, मोहम्मद परवेज पूछ रहे हैं कि कितने सब्जेक्ट से आप से ये एग्जाम दे सकते हैं। आप कई सारे सब्जेक्ट्स के माध्यम से इसमें दे सकते हैं, ठीक है। अभी मैक्सिमम क्या रेंज है वो तो एग्जैक्टली अभी मुझे नहीं पता, बट आप कई सारे जो सब्जेक्ट हैं उनको आप सिलेक्ट कर सकते हैं इस एग्जाम को देने के लिए, ठीक है। मैक्सिमम क्या है वो मैं आपको कमेंट करके बता दूंगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं हम, the coconut and the palm. तो ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि उसने अपनी चित्रण की जो विधि थी उसमें उसने इस प्रकार की जो विधि थी उसको काफी ज्यादा अपनाया, जिसमें जो विचित्र या स्पेशल चीजें थी उसको उसने रेखांकित किया। Some of the best examples of Ibn Battuta's strategies of representation, अपने चित्रण की विधियों में। अच्छा, मैक्सिमम 10 है यहाँ पे भाई, दिलखुश ने आंसर दे दिया है, thank you Dilkhush. और मोहम्मद आप इस चीज को देख लें कि 10 आप मैक्सिमम कर सकते हैं, ठीक है, मैक्सिमम कितना कर सकते हैं, 10, ठीक है ना, ध्यान रखेंगे। तो some of the best examples of Ibn Battuta's strategies of representation are evident in the base in which he described the coconut and the paan. तो उसने अपनी इस चित्रण की विधियों में ये विशेष प्रकार की जो वनस्पति जो भारत में उपयोग की जाती थी, कोकोनट यानी नारियल और पान को विशेष रूप से उसने उपयोग किया है, ठीक है। Two kinds of plant produce that were completely unfamiliar with his audience, क्योंकि इन चीजों से उसकी जो ऑडियंस थी यानी वहां के जो लोग थे वो पूरी तरह से अनफेमिलियर थे, अपरिचित थे, ठीक है जी। सभी लोगों को बात क्लियर, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अब पान के बारे में जिक्र किया जा रहा है। मुझे लग रहा है आप लोग तो काफी अच्छे से जानते होंगे कि पान क्या चीज होती है, है ना। पान जो होता है एक प्रकार से बेला होता है। हाँ, तो यहाँ पे दिलखुश ने और ज्यादा एक्सप्लेन कर दिया है और अच्छे से आप लोग देख सकते हैं कि एक लैंग्वेज है, 3 डोमेन सब्जेक्ट आप ले सकते हैं जीटी अगर मेन हो तो, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि किस प्रकार से उन्होंने पान का जो बेला होता है, जो पान का जो उपयोग है उसको एक्सप्लेन किया है, ठीक है। यहाँ पे ना क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि पान के बारे में या नारियल के बारे में अपने ग्रंथ के अंदर किसने एक्सप्लेनेशन किया है, तो आंसर क्या होगा, इब्न बतूता। अल-बरूनी ने क्या किया है वो ध्यान रखना, इब्न बतूता ने क्या किया है वो ध्यान रखना। अब इब्न बतूता पान के बारे में क्या बोल रहे हैं, the betel is a tree with is cultivated in the same manner as the grape vine, यानी इन्होंने ये कहा कि ये उसी प्रकार का बेला है जिस प्रकार से जो अंगूर का बेला, हम अंगूर की जो लता बोई जाती है ना, अंगूर यानी ग्रेप्स, उसी प्रकार की ये लता के रूप में होता है, कोई इसका वृक्ष या कोई पेड़ नहीं होता है। अब देखिए उन्होंने यहाँ पे पहली बार देखा तो उनके लिए तो काफी इंटरेस्टिंग था, हमारे देश में यूज होता था, तो उन्होंने कहा कि इस प्रकार से जैसे अंगूर वगैरह का बेला होता है उस प्रकार से पान का बेला होता है, इसमें कोई फ्रूट वगैरह नहीं उगता है। देखिए कितनी कॉमन चीज है, हमको पता है कि पान के अंदर कोई फ्रूट नहीं उगता है, उसी को उन्होंने अपने ग्रंथों के अंदर लिख दिया। अब लोग जो नहीं जानते उनके लिए तो बड़ा रोचक लगेगा कि हाँ भाई it is, इसमें कोई फल वगैरह नहीं होते, इसका उपयोग सिर्फ पत्तियों के रूप में होता है, it's sake of its leaves, यानी पत्तियों के लिए ही ये फेमस है, ठीक है। Next, the manner of its use is that, अब किस प्रकार से यूज किया जाता है, इसको खाया जाता है, तो इसके ऊपर क्या है, सुपारी जो होता है, जो जायफल की तरह दिखने वाला एक फल होता है सुपारी, उसको बारीक पीस कर काट कर तब तक पीसते हैं जब तक वो छोटा छोटा ना हो जाए, फिर उसके ऊपर रख कर उसको खाते हैं। इस तरह से ये एक्सप्लेन कर दिया सिंपल भाषा में, साधारण भाषा में, ठीक है। Sir when will start class in Hindi medium, ये अमित शर्मा बोल रहे हैं हिंदी मीडियम की क्लास कब से स्टार्ट होगी। देखिए अमित, यहाँ पे कोशिश की जा रही है कि आपको दोनों लैंग्वेज में डिस्कस किया जाए, कंटेंट आपको इंग्लिश में दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे अगर आप अपने साथ में एनसीईआरटी की हिंदी की नोटबुक को रख रहे हैं तो आपको समझ में आएगा कि कंप्लीटली हम हिंदी में ही डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है।
कोशिश हम कर रहे हैं कि हिंदी में आपके साथ एक्सप्लेनेशन पूरा हिंदी में ही चल रहा है, तो ऐसे कोई बहुत बड़ा इशू आपके साथ आप फेस नहीं करेंगे इंग्लिश को लेकर, ठीक है। ओनली कंटेंट इंग्लिश में, क्योंकि क्या होता है कि अगर हम पूरा हिंदी में भी कंटेंट को डाल देंगे तो इंग्लिश वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। इंग्लिश से हिंदी तो समझ में आ सकता है, लेकिन हिंदी से इंग्लिश बिल्कुल समझ में नहीं आएगा, ठीक है। इसलिए कंटेंट को इंग्लिश में रखते हुए हम हिंदी में एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं, ठीक है अमित। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि किस प्रकार से पान का उपयोग किया जाता है, पान के बारे में एक्सप्लेनेशन दिया है, तो आप लोग समझ ही गए कि भाई आपने तो देखा है प्रैक्टिकली, हम जानते हैं कि पान को कैसे यूज करते हैं, उसके अंदर सुपारी को पीस पीस कर डालते हैं, ये सब चीजें बहुत ही ईजी हैं, बहुत साधारण सी बातें हैं। आगे बढ़ते हैं। अब Ibn Battuta and Indian cities, Ibn Battuta ने भारतीय शहरों का किस प्रकार से एक्सप्लेनेशन किया उसको समझते हैं। अब आपसे क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि भारतीय शहरों के बारे में एक्सप्लेनेशन करने वाला यात्री कौन सा था, तो आंसर में क्या आएगा, इब्न बतूता। अलबरूनी ने किन किन चीजों को एक्सप्लेन किया है वो चीज भी ध्यान रखना। अलबरूनी ने भारत के जो सामाजिक वर्ग थे उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की। हमने पढ़ा था ना वर्ण सिस्टम वगैरह, सोशल कैटेगरीज जो थी उसको एक्सप्लेन किया। साथ ही साथ भारत के समाज को समझने में जो बाधाएं उत्पन्न हो रही थी उसको उसने आइडेंटिफाई किया है। अब हम यहाँ पे इब्न बतूता की बात करें तो इब्न बतूता ने पहले नंबर पर क्या चीज को एक्सप्लेन किया था, तो जो थोड़ी सी डिफरेंट काइंड ऑफ चीजें थी, फॉर एग्जाम्पल कोकोनट एंड पान वगैरह, इन चीजों को काफी अच्छे से उसने रेखांकित किया। दूसरा, उसने भारतीय शहरों को किस प्रकार से एक्सप्लेन किया उसको समझते। देखिए इसने जनरली ये माना कि भारत के जो शहर थे वो काफी समृद्ध थे और पॉपुलेशन काफी ज्यादा थी, यानी कि लोग बागों से भरे हुए थे, पक्की पक्की सड़कें थी और सड़कों पर काफी ज्यादा लोग, यानी सड़कें भी भरी हुई थी लोगों से। कहने का मतलब काफी डेंस पॉपुलेटेड सिटीज थी, शहर थे, समृद्ध थे। और ये एक प्रकार से इसके द्वारा बोला गया कि एक अच्छी अपॉर्चुनिटी थी उन लोगों के लिए जिनके पास अच्छे खासे साधन थे और जो कला में पारंगत थे, जिनके पास कोई आर्ट थी, जो जिनके पास कोई कला थी, उनके लिए एक अच्छे क्या थे, अपॉर्चुनिटी थी कि वो यहाँ पे आ सकते हैं, रोजगार कर सकते हैं, धन कमा सकते हैं। तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी कि इन्होंने भारतीय शहरों के बारे में क्या कहा कि भारतीय शहर अपने आप में काफी ज्यादा समृद्ध थे, काफी ज्यादा पॉपुलेटेड थे, यहाँ की सड़कें लोगों से भरा हुआ करती थी और उन लोगों के लिए ये काफी अच्छे प्रकार की अपॉर्चुनिटी थी जिनके पास अच्छे साधन है और जिनके पास कोई कला है, वो यहाँ पे आके अपने रोजगार को प्राप्त कर सकते हैं। सभी लोगों को इतनी बात क्लियर हो गई। ये इन्होंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया भारतीय शहरों के बारे में इब्न बतूता ने। Ibn Battuta found cities in the subcontinent full of exciting, exciting opportunities for those who had the necessarily drive, resources and skills. जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया वही चीज आप लोग यहाँ पे इंग्लिश में देख रहे हैं, ठीक है। सभी लोगों को बात समझ में आ गई होगी, कोई यहाँ पे प्रॉब्लम की बात ही नहीं है, वही चीज मैंने आपको बता दी है। यहाँ पे आप लोग एक चित्र देख रहे हैं, एक डायग्राम देख रहे हैं, एनसीईआरटी की बुक में आपको ये डायग्राम मिलेगा जिसमें दिल्ली का एक फोर्टिफिकेशन वाली यानी कि एक गढ़ की जो दीवार है वो यहाँ पे दिखाई जा रही है, दर्शाई जा रही है, ठीक है। दिल्ली को भी काफी, देखिए दिल्ली को भी इब्न बतूता ने एक्सप्लेन किया है अपने लेख के अंदर, और दिल्ली को जो मिडिवल टाइम के जो टेक्स्ट है उसमें दिल्ली कहा जाता था, दिल्ली, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखना, दिल्ली इनके द्वारा या मिडिवल टेक्स्ट में दिल्ली को दिल्ली के नाम से भी पुकारा जाता था, ठीक है। आते हैं आगे। Ibn Battuta described Delhi as the vast city. अब इब्न बतूता ने क्या कहा, ये तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि भारतीय शहरों के बारे में कहा कि काफी ज्यादा भरपूर थे, पॉपुलेशन काफी ज्यादा अच्छी हुआ करती थी, सड़कों पर बाजारों में भीड़ हुआ करती थी, बाजारों के अंदर बाजारों को काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया इब्न बतूता ने, बताया कि बाजारों में भी एक मंदिर और एक मस्जिद होता था। ये चीज अब ये क्वेश्चन पूछ लेगा एग्जाम में, क्या पूछ लेगा कि किसके द्वारा बताया गया कि बाजारों के अंदर एक मंदिर और एक मस्जिद हुआ करता था, तो आंसर में क्या आएगा आपका, इब्न बतूता। इब्न बतूता ने भारतीय बाजारों को एक्सप्लेन करते हुए क्या कहा कि बाजारों के अंदर काफी ज्यादा बढ़िया माहौल हुआ करता था, रंगारंग मार्केट हुआ करते थे, उसमें भी अलग अलग सेंटर या केंद्र होते थे। बाजारों में सिर्फ वस्तु विनिमय ही नहीं होता था, यानी चीजों का लोगों को क्रय विक्रय ही नहीं होता था, कई सारी चीजें गतिविधियां मार्केट्स में हुआ करती थी, है ना। मंदिर मस्जिद भी होते थे, कई सारे ऐसे जो कलाकार वगैरह जो लोग होते हैं ना, जो प्रदर्शन करते हैं, वो लोग यहाँ पर रहा करते थे, अपनी कला प्रदर्शन वगैरह किया करते थे। इस प्रकार की चीजों को इन्होंने काफी रोचक तरीके से अपने ग्रंथों के अंदर मेंशन किया, ठीक है, इब्न बतूता ने। इब्न बतूता डिस्क्राइब दिल्ली, अब इब्न बतूता ने दिल्ली को भारत का सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड और सबसे विस्तृत या विशाल नगर के रूप में मान्यता दी है। इसके अलावा इब्न बतूता चूंकि दौलताबाद भी गया था, क्योंकि आप सभी जानते हैं इब्न बतूता काजी के रूप में नियुक्त हुआ था, मोहम्मद बिन तुगलक ने उसे काजी और न्यायाधीश के पद पर अपॉइंट किया था। और मोहम्मद बिन तुगलक ने एक बार अपनी राजधानी ट्रांसफर करके दौलताबाद कर दी थी, जो कि महाराष्ट्र में आती है जगह। तो ये दौलताबाद भी गए थे और दौलताबाद के बारे में भी इन्होंने कहा कि दौलताबाद भी दिल्ली को टक्कर देता था, यानी वहां की पॉपुलेशन भी अच्छी खासी थी, वहां की समृद्धि भी अच्छी खासी थी, ऐसा इन्होंने अपने ग्रंथों में कहा है। Daulatabad was no less and easily rivalled Delhi in size, यानी दौलताबाद भी दिल्ली को टक्कर देने वाला ही एक शहर इन्होंने बताया है, ठीक है। कहां पर है? महाराष्ट्र में। सभी लोगों को इतनी बात समझ में आ गई होगी, आगे बढ़ते हैं। The bazaars were not only place of economic transaction, यानी कि मार्केट जो थे, बाजार जो थे, वो सिर्फ आर्थिक विनिमय का ही केंद्र नहीं थे, वहां पे कई प्रकार की गतिविधियां रन हुआ करती थी। But also the hub of social and cultural activities, जो मैंने बताया कि सामाजिक और जो सांस्कृतिक गतिविधियां हैं वो भी यहाँ पर चला करती थी। मार्केट में सिर्फ चीजों का क्रय विक्रय ही नहीं होता था, और ये चीज एक प्रकार से रिप्रेजेंट करता है, दर्शाता है, ये चीजें एक प्रकार से दर्शाता है कि वहां पे उस समय पर समाज में कितनी समृद्धि थी और किस प्रकार से व्यापार उस समय पर समृद्ध था और वस्तुएं भारत के मार्केट में आया करती थी, अलग अलग स्थानों से, अलग अलग देशों से चीजें इंडिया के मार्केट में आया करती थी, ठीक है। पीजी के सब्जेक्ट भी पढ़ाते हैं क्या? फिलहाल तो मनीष पारिक पूछ रहे हैं, फिलहाल तो यूजी का सिलेबस को रन किया जा रहा है, लेकिन आगे चलकर हम उसको भी रन करेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
While Ibn Battuta was not particularly concerned with the explaining the prosperity of towns, Ibn Battuta शहरों की समृद्धि को दर्शाने के मामले में उतना ज़्यादा कंसर्न नहीं था, यानी कि वो शहरों की समृद्धि के प्रति उतना ज़्यादा कंसर्न नहीं था, क्योंकि उसका ये मानना था कि शहरों की जो समृद्धि है वो गांव यानी ग्रामीण क्षेत्रों से जो टैक्स वगैरह लिया गया है उसके कारण पर विकसित हुई है। तो वो शहरों की समृद्धि के प्रति उतना ज़्यादा कंसर्न नहीं था, क्योंकि ये जो प्रोस्पेरिटी है शहरों की वो ग्रामीण क्षेत्रों से जो टैक्स वगैरह लिया गया है उसके कारण विकसित हुई है। ठीक है, Ibn Battuta found Indian agriculture. Ibn Battuta ने यह पाया कि भारत की जो कृषि व्यवस्था है वो काफी ज्यादा विकसित थी और उसका कारण है भारत की उपजाऊ मिट्टी, और इसी के कारण भारत के जो किसान है साल भर में दो फसलों को पैदा किया करते थे। अब ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बन जाएगा कि भाई किस विदेशी यात्री के द्वारा ये कहा गया या भारतीय कृषि के बारे में एक्सप्लेन किया गया कि भारत की कृषि की विकसित होने का मुख्य कारण क्या बताया गया, तो आंसर क्या होगा? Fertility of soil. Bharat की जो मिट्टी थी वो काफी उपजाऊ थी। ठीक है, और दूसरी बात जो यहाँ पे निकल कर आती है वो ये कि उन्होंने ये बात भी बताई है कि भारत में जो किसान थे वो साल भर में दो फसलों को पैदा किया करते थे, दो प्रकार की फसलों की पैदावार भारत में की जाती थी। He also noted that the subcontinent was well integrated with inter-Asian networks of the trade and commerce. साथ ही साथ इन्होंने अपने लेखों में यह भी मेंशन किया है कि भारत के अंदर जो व्यापार था वो काफी ज्यादा विकसित था और जो इंटर यानी अंतर एशियाई जो व्यापार है वो भारत में विकसित था। चीजें वस्तुएं भारत में आया करती थी, बहुमूल्य धातुएं भारत में आया करती थी क्योंकि यहाँ से वस्तुओं को खरीदा जाता था। जैसे सोना चांदी काफी ज्यादा भारत में आया करता था जो मध्य एशियाई देश है, क्योंकि भारत में जो प्रोड्यूस हुए मटेरियल्स थे, प्रोडक्ट्स थे, उनको वहां पे डिमांड हुआ करती थी, उन चीजों को यहाँ से खरीदा जाता था। भारत के जो प्रोडक्ट्स थे उनकी काफी डिमांड हुआ करती थी। अब किन चीजों की डिमांड हुआ करती थी मध्य एशियाई देशों में, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं किन चीजों की अत्यंत डिमांड थी। इंडियन टेक्सटाइल यानी भारतीय वस्त्र, पर्टिकुलरली कॉटन यानी विशेष रूप से सूती कपड़े जो थे, fine muslins, silk, brocade and satin were in great demand. तो महीन मलमल जो होता है, रेशमी, ब्रोकेड और साटन की बहुत मांग थी। यानी ये एक प्रकार से टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स हैं जिनकी अन्य देशों में काफी ज्यादा मांग हुआ करती थी। इन चीजों को यहाँ पे आप लोग चित्र के रूप में भी देख सकते हैं। इस प्रकार से जो मलमल का कपड़ा या फिर जो रेशमी या सूती वस्त्र है, इनका भारत में काफी ज्यादा प्रोडक्शन होता था और इनकी डिमांड होती थी, और इसके बदले में हमें बहुमूल्य धातुएं भारत में आया करती थी। इन बातों को इब्न बतूता ने अपने लेखों में अच्छी तरीके से मेंशन किया है। सभी लोगों को बात समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं। अब इब्न बतूता के द्वारा, अच्छा यहाँ पे क्या चीज है, दौलताबाद के बारे में चीजों को बताया है। दौलताबाद के बारे में इब्न बतूता क्या बताता। अब दौलताबाद के बारे में बताते हुए इब्न बतूता एक्चुअल में जो बाजार है, जो मार्केट है, उसको बताता है कि मार्केट में किस प्रकार से रंगारंग माहौल हुआ करता था, रंगी अच्छी खासी व्यवस्था मार्केट में हुआ करती थी, इंटरेस्टिंग मार्केट हुआ करता था। इस चीज को यहाँ पे उन्होंने बताया है। In Daulatabad there is a market place for male and female singers, यानी कि दौलताबाद के अंदर बाजार में एक ऐसी जगह थी जहां पे मेल यानी पुरुष और फीमेल यानी स्त्री जो संगीतज्ञ हैं वो रहा करते थे। यानी मार्केट के अंदर एक ऐसी जगह थी जहां पे मेल और फीमेल सिंगर्स रहते थे। उस जगह को इन्होंने कहा ताराबाद, वो जगह को ताराबाद कहा जाता था, ठीक है। तो इस प्रकार से मेल फीमेल सिंगर्स होते थे, वहां पे प्रोग्राम वगैरह चला करते थे। तो एक प्रकार से अट्रैक्टिव मार्केट हुआ करते थे। ना सिर्फ वस्तुओं का विनिमय होता था बल्कि सामाजिक और जो सांस्कृतिक चीजें हैं वो भी मार्केट्स में हुआ करती थी। आप लोग तो जानते ही हैं आजकल का जो हमारा मार्केट है उसमें कितनी सारी चीजें होती है, सिर्फ चीजों को खरीदना और बेचना ही नहीं होता है, कई प्रकार के प्रोग्राम भी मार्केट्स में ही ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। तो ये चीज स्टार्टिंग से ही चली आ रही है, ठीक है। इसके अलावा आप लोग देखेंगे it is one of the greatest and most beautiful bazaar, ये बहुत ही विस्तृत, बहुत ही विशाल और बहुत ही सुंदर बाजारों में से एक हुआ करता था। अब ये क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, ताराबाद जो स्थान है वो किस चीज को इंडिकेट करता है? तो ये एक ऐसी जगह है मार्केट के अंदर, दौलताबाद के अंदर, जहां पे मेल और फीमेल सिंगर्स रहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। It has numerous shop, यहाँ पे कई सारी दुकानें थी। Every shop has a door, और हर एक दीवार, हर एक दुकान के अंदर एक ऐसा डोर हुआ करता था, एक ऐसा दरवाजा हुआ करता था जिससे कि जो ओनर है मालिक के, उसके घर पहुंचने का रास्ता था, ठीक है। Every shop has a door with leads into house of the owner. अब ये जो चीजें हैं ना थोड़ी अलग थी, इसलिए उसने अपने ग्रंथों में मेंशन किया इनके बारे में। The shops are decorated, यानी दुकानों को काफी ज्यादा डेकोरेट किया जाता था, सजाया जाता था कालीनों के माध्यम से, carpets. And at the centre of the shop, और दुकानों के बीचों बीच में एक झूला हुआ करता था, swing on which sits the female singer, जिसके ऊपर फीमेल सिंगर बैठा करती थी, ठीक है। She is decked with all kinds of finery and her female attendants swing her, और उसकी जो फीमेल जो दासियां थी वो उसको झूला झुलाया करती थी। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से इन्होंने बाजार में चलने वाली व्यवस्थाओं को यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। आप लोग इसको पढ़ेंगे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, इसमें कोई भी टिपिकल या कोई कठिन चीज़ नहीं है। इन्होंने दौलताबाद के अंदर जो बाजार है उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है अपने ग्रंथों के अंदर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगला है a unique system of communication. अब यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि जो कम्युनिकेशन था, यानी कि जो संचार व्यवस्था थी, वो काफ़ी विशेष प्रकार से वो सिस्टम विकसित हुआ था, यानी एक यूनिक सिस्टम, एक विशेष प्रकार से संचार प्रणाली। अब ये जो विशेष प्रकार की संचार प्रणाली थी उसको यहाँ पे इब्न बतूता ने काफ़ी अच्छे से मेंशन किया। अब ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछ लेगा एग्जाम में कि संचार प्रणाली को किस मध्यकालीन यात्री के द्वारा एक्सप्लेन किया गया है भारत की संचार प्रणाली को, तो आंसर क्या होगा, इब्न बतूता। तो आगे देख लेते हैं।
देखिए भारत जो राज्य यानी कि जो गवर्नमेंट एक प्रकार से जो राजा महाराजा थे उन्होंने भारत में व्यापार को विकसित करने के लिए कई प्रकार के डिसीजंस लिए थे। यानी कि उन्होंने रास्ते वगैरह जो होते हैं, रूट्स वगैरह जो होते हैं, उस पर सराय वगैरह या और गेस्ट हाउस वगैरह बनवाए थे जिससे कि व्यापार अच्छे से चल सके। और जो डाक सिस्टम था उसको काफ़ी विकसित किया था, यानी डाक सिस्टम यानी जो डाक प्रणाली थी उसको देखकर ये काफ़ी अचंभित हुआ इब्न बतूता। और इस प्रणाली के माध्यम से जो माल वगैरह होते हैं, जो वस्तुएं चीज़ें होती हैं, उन्हें काफ़ी स्पीड के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाया जा सकता था। वहां पे यात्रियों के ठहरने के लिए सराय वगैरह बनाए गए थे, गेस्ट हाउस वगैरह बनाए गए थे। अगर किसी को फाइनेंस का ट्रांजैक्शन करना है तो डाक व्यवस्था के माध्यम से इजीली और थोड़ा स्पीड अप तरीके से उनको ट्रांसफर किया जा सकता था। तो ये जो व्यवस्थाएं हैं ये व्यापार को विकसित करने के लिए की गई थी। डाक व्यवस्था को देखकर इब्न बतूता काफी अचंभित हुआ और उसको उसने एक्सप्लेन भी किया कि भारत में डाक व्यवस्था किस प्रकार से थी। ठीक है, आगे आप लोग देखेंगे the state evidently tooks special measures to encourage merchants, यानी व्यापारियों को काफी ज्यादा इंकरेज करने की व्यवस्था राज्य के द्वारा या शासकों के द्वारा उस समय पर की गई थी। Almost all trade routes were well supplied with inns and guest houses, यानी कि लगभग सभी व्यापारिक मार्गों के ऊपर सराय यानी कि जिसमें पानी वगैरह मिल सके और जो गेस्ट हाउस हैं वो बनवाए गए थे। Ibn Battuta was also amazed by the efficient of the postal system. Ibn Battuta Bharat की इस डाक प्रणाली को देखकर काफी ज्यादा अचंभित हुआ, अमेज्ड हुआ। ठीक है, the postal system was so efficient that the news reports of spies would reach the Sultan in just five days. तो यहाँ पे एक्सप्लेन करते हुए ये बताते हैं कि इब्न बतूता ये बताता है कि ये जो डाक सिस्टम था ये इतना विकसित था कि जहां पर हम सिंध से अगर दिल्ली की बात करें तो आम व्यक्ति को पहुंचने में 50 दिन लगा करते थे, लेकिन जो खुफिया लोग थे वो अपने संदेश को सुल्तान तक सिर्फ 5 दिनों में पहुंचा दिया करते थे इस डाक व्यवस्था के कारण। तो इन्होंने डाक सिस्टम के बारे में काफी चीजों को यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। भारत में जो उस समय पर डाक प्रणाली चला करती थी। Berniers and the degenerate East. अब यहाँ पे बर्नियर की बात की जाए, फ्रेंकोइस बर्नियर के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा सा। आप सभी जानते हैं कि फ्रेंकोइस बर्नियर फ्रांस का एक यात्री था और फ्रांस में से ये 17th century में भारत आया था। इसने भारत में जो कुछ भी अद्भुत या अचंभित करने वाली या अलग प्रकार की चीजों को देखा, उसको यही बात की चिंता हुई और उसने उसकी तुलना किसके साथ करी, यूरोप के साथ। यानी इसके साथ में एक प्रॉब्लम ये थी कि इसने हर चीज को एक अलग प्रकार से एक्सप्लेन किया। एक अलग प्रकार का बुद्धिमानी व्यक्ति था जो भारत में मिलने वाली या भारत में चलने वाली हर एक प्रथा को किसके साथ तुलना करता था, यूरोप में, स्पेशली फ्रांस में, फ्रांस के साथ ये तुलना किया करता था, यानी यूरोप के साथ। Ibn Battuta choose to describe everything that impressed and excited him because of its novelty. Francois Bernier belonged to a different intellectual tradition. ठीक है, तो ये चीज, ये व्यक्ति जो है हर चीज को अपने अलग प्रकार की बुद्धिमत्ता के कारण यूरोप के साथ उसकी तुलना करता था जो भारत में मिलता था, ठीक है। और कई बार बेसिकली ये क्या करता था कि भारत की जो व्यवस्थाएं हैं, भारत में जो चीज़ें इसने देखी, इसको सामने आई, इसको जनरली ये क्या करता है यूरोप की स्थिति के साथ दयनीय बताता है, यानी थोड़ा कमतर आंकता है, ठीक है। He was far more preoccupied with comparing and contrasting what he saw in India with the situation in Europe in general and France in particular. तो जो मैंने आपको बताया कि भारत में जो कुछ भी देखा ये जनरली फ्रांस यूरोप के साथ और स्पेशली फ्रांस के साथ उनकी तुलना किया करता था, ठीक है। His idea seems to have been to influence policy makers and the intelligentsia. देखिए इसका मकसद ये था कि जो चीज़ों को ये अपने ग्रंथों में लिख रहा है, इसको जो पॉलिसी मेकर्स हैं यानी जो नीति निर्माता हैं, वो इन चीज़ों को अध्ययन करें, वो इन चीज़ों को समझें और उनके माध्यम से इसका जो विचार है, इसके जो दृष्टिकोण है, उनका वो अपने पॉलिसी मेकिंग के समय इनका उपयोग करें। यानी ये अपने आप को बहुत ही ज़्यादा उत्कृष्ट स्तर पर रखकर ये चाहता था कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं यानी जो नीति निर्माता हैं वो इन ग्रंथों के माध्यम से उसके दृष्टिकोण को अपनाएं, ठीक है ना, यूरोप के अंदर ये चीज़ों को ये चाहता था, ये चीज़ों को इसने इस तरह से मेंशन किया, ठीक है। Bernier travels in Mughal, Bernier ने एक ट्रेवल अकाउंट लिखा है जिसका नाम है travels in the Mughal empire. अब ये जो travels in the Mughal empire is marked by the detailed observation, critical insights and reflection. तो इस ग्रंथ के अंदर उसने काफी डिटेल यानी काफी व्यापक रूप से मुगल साम्राज्य का, मुगल जो एम्पायर रहा है उसका एक प्रकार से आलोचनात्मक विवरण किया है, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन किया है। His accounts trying to place the history of Mughal within some sort of a universal framework. और साथ ही साथ उसने मुगल साम्राज्य के इतिहास को एक बेसिक फ्रेमवर्क के अंदर, बेसिक पृष्ठभूमि के अंदर डालने की कोशिश करी है। He also ordered the perceived differences hierarchically so that India appeared to be inferior to the western world. तो जो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं कि इसने मैक्सिमम चीजों के साथ जब तुलना करी तो उसको वेस्टर्न वर्ल्ड यानी जो यूरोप के देश हैं, स्पेशली जो फ्रांस है, उसके साथ एक प्रकार से कमतर आंका है, उसको इंफीरियर या फिर दयनीय स्थिति में दर्शाया है, ठीक है। हालांकि वास्तविकता इससे थोड़ी सी अलग थी। Okay, according to Bernier, one of the fundamental differences between Mughal ideas and Europe was the lack of private property in the land and front and the farmers. देखिए यहाँ पे जो अगला कॉन्सेप्ट आ रहा है वो क्या आ रहा है, the question of land ownership, यानी कि जो जमीन है, जो भू है, उसके ऊपर किसकी ओनरशिप रहेगी, उसके मालिक कौन है, इसको लेकर यहाँ पे काफी ज्यादा एक्सप्लेन किया है किसने, बर्नियर ने। बर्नियर क्या एक्सप्लेन करता है उसको अच्छे से समझना कि भूमि का स्वामी कौन होगा, उसको लेकर बर्नियर के द्वारा क्या चीजों को मेंशन किया गया। देखिए अकॉर्डिंग टू बर्नियर, यानी बर्नियर के अनुसार one of the fundamental difference between Mughal India and Europe. तो इसके अनुसार कि यूरोप में और मुगल भारत में जो बहुत बड़ा अंतर था वो ये था कि भूमि के ऊपर जो स्वामित्व होता था वो राज्य का होता था भारत में, यानी कि जो इंपीरियर है, जो सुल्तान है, जो शासक है, वो पूरे के पूरी भूमि का स्वामी था। जबकि यूरोप में थोड़ा अलग था, यूरोप में जो लैंड, जो फार्मर है, जो किसान है, वो स्वामी हुआ करता था भूमि का। ऐसा इसने अपने ग्रंथ में मेंशन किया। क्या मेंशन किया एक बार फिर से देख लो। According to Bernier one of the fundamental difference, यानी एक बहुत बड़ा मौलिक जो अंतर था वो क्या था, Mughal India and Europe was that lack of private property is land of the farmer. जो प्राइवेट प्रॉपर्टी थी वो किसकी थी, प्राइवेट प्रॉपर्टी जो थी लैंड ऑफ फार्मर, उसको लेकर काफी बड़ा अंतर जो था वो ये था। He thought that in Mughal empire the emperor owned all the land and distributed among his nobles. तो इसने ये बताया कि भाई यहाँ पे जो शासक होते थे वो एक प्रकार से पूरी भूमि के मालिक होते थे और वो इस भूमि को, इस जमीन को अपने जो नोबेल्स हैं, अपने जो अधिकारी हैं, उनमें डिस्ट्रीब्यूट किया कर देते थे। और एक प्रकार से किसान सिर्फ एक प्रकार से लेबर का काम किया करता था, वहां पे खेती करने का ही काम किया करता था। यानी जमीन का जो ओनर होगा, जो मालिक होगा, वो सुल्तान होगा, जो अपने अधिकारियों में उन भूमि या लैंड एरियाज को डिस्ट्रीब्यूट करेगा। ठीक है। Owing to crown ownership of land argued Bernier, land holders could not pass on their land to their children. और इस व्यवस्था के कारण एक समृद्ध जो भूधारक वर्ग है वो विकसित नहीं हो पाया, लोग उतने ज्यादा समृद्ध नहीं हो पाए। क्योंकि देखिए अगर यहाँ पे जो भूमि है, जो जमीन है, अब जैसे जनरली क्या मेरे पास कोई जमीन है तो मेरे बाद वो जमीन किससे मिलेगी, मेरे बेटे को मिलेगी या मेरे परिवार के जो लोग हैं उनको मिलेगी। लेकिन यहाँ पे जो व्यवस्था थी, जैसा बर्नियर बताता है कि चूंकि अब ये जो भूमि है इस पर तो शासक का अधिकार है, तो कोई भी किसान अगर वहां पे काम कर रहा है तो उसके बाद उसके बेटे को वो जमीन नहीं मिलने वाली है। इस कारण से जो किसान थे वो जमीन की उपजाऊपन के ऊपर, उसके लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट के ऊपर ज्यादा कार्य नहीं करते थे, क्योंकि उन्हें पता है कि भूमि जो है वो एट the end जो है राजा के पास ही जाएगी। तो ये चीज यहाँ पे आइडेंटिफाई की गई कि शासक जो थे, राजा जो थे, वो लैंड के ओनर हुआ करते थे यहाँ पर, यानी मुगल भारत में। ठीक है, आगे देखते हैं। As an extension of this, Bernier described Indian society as consisting of undifferentiated masses of impoverished people subjugated by small minority of very rich and powerful ruling class. तो इसी को एक्सप्लेन करते हुए उन्होंने भारतीय समाज को एक्सप्लेन किया और बताया कि भारत के समाज के अंदर काफी ज्यादा गरीबी थी, काफी ज्यादा निर्धन और गरीब लोग रहा करते थे, जिनके ऊपर शासक वर्ग जो था, यानी जो रूलिंग क्लास थी जिसमें सुल्तान या राजा हुआ करते थे, वो काफी समृद्ध, काफी ज्यादा पैसे वाले थे, जबकि बाकी के जो लोग थे जिनके ऊपर रूलिंग क्लास रूल कर रही थी वो काफी ज्यादा निर्धन थे, गरीब थे, सब्जुगेटेड बाय स्मॉल माइनॉरिटी। अब जो जो सब्जुगेशन करने वाली माइनॉरिटी थी, जो शासक वर्ग थे, वो काफी अल्पसंख्यक थे, यानी राजा सुल्तान वगैरह जो थे वो तो काफी कम संख्या में थे, लेकिन जिनके ऊपर रूल किया जा रहा था वो काफी निर्धन थे, गरीब थे और वो बहुसंख्या में थे, यानी उनकी आबादी ज्यादा थी। अब चीजों को थोड़ा सा ये समझें कि ये बर्नियर का एक्सप्लेनेशन है, इसमें एक्चुअल में कुछ चीजें सही भी हैं, कुछ चीजें गलत भी हैं। तो बहुत सारी चीजों को इतिहासकारों के द्वारा पहले चीजों को समझा जाता है, फिर फाइनली इतिहास पे पहुंचा जाता है। लेकिन बर्नियर को जो दिखा उसने वो चीजों को मेंशन किया। बर्नियर कॉन्फिडेंटली असर्टेड, अब बर्नियर को यहाँ पे ये चीज भी पता चली कि भाई या तो अमीर है तो बहुत अमीर है, गरीब है तो बहुत गरीब है। भारत के समाज में कोई भी मिडिल क्लास नहीं थी, यानी कि गरीब और अमीर के बीच में जो मिडिल क्लास होती है वो यहाँ पे उसने एकदम बोला कि यहाँ पे कोई मिडिल क्लास नहीं है, गरीब बहुत गरीब है और अमीर बहुत अमीर है, ठीक है। Bernier confidently asserted there is no middle state in India. Bharat में कोई भी मिडिल स्टेट यानी कि माध्यमिक वर्ग नहीं था। ये बात को थोड़ा सा आप लोग आइडेंटिफाई कर लें, ये बर्नियर ने अपने ग्रंथों में मेंशन किया, ठीक है। This then how Bernier saw the Mughal empire. अब मुगल एम्पायर को वो किस तरह से देखता है। Its king was the king of beggars, यानी कि मुगल साम्राज्य के जो राजा थे वो एक प्रकार से गरीबों और जो बेगर्स हैं, जो बारबेरियंस हैं, यानी कि जो क्रूर लोग हैं, उनके राजा हुआ करते थे। यहाँ के जो शहर हैं, यहाँ की जो सिटीज और नगर हैं, वो पूरी तरह से रियून्ड यानी कि डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं, प्रदूषित हैं, दूषित हैं, दूषित वायु के माध्यम से। एंड it's field, और यहाँ के जो खेत हैं, जो फील्ड्स हैं, किसान खेत हैं, वहाँ पे झाड़ियाँ उग रही हैं और वो पूरी तरह से दलदली हैं। और ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि किसानों को लैंड के ऊपर, भूमि के ऊपर स्वामित्व नहीं दिया गया है, तो किसान के पास जमीन कभी भी नहीं रहने वाली है। इस वजह से ये सारी चीजें यहाँ पर हो रही हैं। इस प्रकार से एक्सप्लेनेशन करता है बर्नियर अपने ग्रंथ में भारत के अंदर की जो ये व्यवस्था है उसके बारे में। Curiously none of the Mughal official, लेकिन अब यहाँ पर अगर बात की जाए तो भारत के जो मुगल इतिहासकार जैसे अबुल फजल हो गए हैं या फिर अन्य कोई भी ग्रंथ में इस प्रकार की बातों को मेंशन नहीं किया गया, थोड़ा अलग प्रकार से उन्होंने मेंशन किया, ठीक है। Curiously none of the Mughal official document suggest that the state was the sole owner of the land, यानी किसी भी मुगल ग्रंथ के अंदर जो समकालीन अबुल फजल के बारे में मेंशन किया गया एनसीईआरटी के अंदर, वहां पे किसी प्रकार से ऐसा कोई ग्रंथ नहीं लिखा गया है जिसमें यह कहा गया है कि जो स्टेट है यानी राज्य है या सुल्तान है वो भूमि का मालिक होगा, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ इतना है कि जो भूमि है उसके ऊपर से टैक्स या कर वसूला जाएगा, ठीक है, जो भी प्रोडक्शन होगा उसके ऊपर से टैक्स लिया जाएगा। फॉर इंस्टेंस अबुल फजल, यहाँ पे उदाहरण के लिए अबुल फजल की बात की जा रही है, the 16th century official chronicle of Akbar, जो कि अकबर का 16वीं शताब्दी का एक प्रकार से इतिहासकार था उनके दरबार में, describe that land revenue was the remuneration of sovereignty, यानी कि जो लैंड रेवेन्यू है, जो भू राजस्व है, वो एक प्रकार से लोगों की रक्षा के लिए, अन्य व्यवस्थाओं के संचालन के लिए जनता से लिया जाता है, जो कि लैंड रेवेन्यू होता है, यानी कि जमीन के ऊपर लगने वाला एक टैक्स होता है। Bernier's descriptions influenced western theories from the 18th century. अब ये बर्नियर ने जो कुछ भी भारत में लिखा ना, उसकी वजह से 18वीं और 19वीं शताब्दी के जो थिंकर्स थे, जो विचारक थे, वो काफ़ी इन्फ्लुएंस हुए, जिसमें दो नाम आप लोग यहाँ पर देखेंगे। एक नाम आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं फ्रांस के एक दार्शनिक जिसका नाम है मोंटेस्क्यू। मोंटेस्क्यू इन ग्रंथों से काफ़ी ज़्यादा प्रेरित हुए और उन्होंने जो डिस्क्रिप्शन लिखा उसमें उन्होंने भारत की प्रथा के बारे में काफ़ी चीज़ों से वो इन्फ्लुएंस हुए। और दूसरा नाम आता है कार्ल मार्क्स का, जो 19th century के यानी 19वीं शताब्दी के दार्शनिक थे। तो इनके ग्रंथों ने काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया है, इनके लेखों ने काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया है कार्ल मार्क्स को और मोंटेस्क्यू को, ठीक है, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं। वाइल बर्नियर्स प्रीऑक्यूपेशंस, अब यहाँ पे आप मोर कॉम्प्लेक्स सोशल रियलिटी की बात कर रहे हैं, एक जटिल सामाजिक भिन्नता की बात कर रहे हैं, एक जटिल सामाजिक सच्चाई की बात कर रहे हैं। While Bernier preoccupations with projecting the Mughal state as tyrannical in is obvious, his descriptions occasionally hint at the more complex social reality. तो इसके बावजूद यहाँ पे कई सारी सच्चाई जो है वो यहाँ पे जटिल जो सच्चाई है वो यहाँ पे बताई गई है, एक्सप्लेन की गई है। उदाहरण के लिए, he felt that artisans had no incentive to improve the quality of their manufactures since profits were appropriated by the state. तो यहाँ पे ये बताते हैं कि यहाँ पे भारत के जो आर्टिसियंस थे, ठीक है ना, उनको किसी प्रकार से इंटेंसिव या लाभ नहीं हुआ करता था, लेकिन फिर भी since profit were appropriated by the state, क्योंकि उनके द्वारा जो भी कार्य किए जाते हैं उसका प्रॉफिट राज्य को प्राप्त होता था, ठीक है। आर्टिसियंस या कलाकार उतने ज्यादा समृद्ध नहीं थे क्योंकि उनके द्वारा उनका जो प्रॉफिट है वो राज्य को मिलता था, ठीक है। एट the same time ही, और इसी के साथ साथ वो यह भी बताता है कि he considered that the vast quantities of the world's precious metals flowed into India, यानी दुनिया भर की जो प्रीसियस मेटल्स हैं, जो बहुमूल्य धातुएं हैं, वो भारत आती थी, क्योंकि व्यापार काफ़ी समृद्ध था, ट्रेड काफ़ी डेवलप्ड था, भारत से के जो प्रोडक्ट हैं उनकी डिमांड हुआ करती थी और बाहर की जो बहुमूल्य धातुएं हैं वो भारत आया करती थी, ठीक है। Next, in fact during the 17th century about 15% of the population lived in towns. तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि 15% के लगभग आबादी शहरों में निवास करती थी। ये अगर यूरोप की तुलना की जाए तो उससे कहीं अधिक है भारत के अंदर, लेकिन फिर भी इन्होंने भारत के जो नगर थे, जो शहर थे, उन्हें एक शिविर शहरों के रूप में मान्यता दी। शिविर शहरों के रूप में मतलब ये कि जब भी वहां पे राजा महाराजाओं के शिविर लगते थे तब तक तो वो शहर रहते थे, जैसे ही शिविर चले जाया करते थे, राजा महाराजाओं के जो शिविर थे जैसे ही वो चले जाया करते थे, वो शहर भी अपनी समृद्धता को, अपनी महत्व को खत्म कर दिया करते थे। He suggested that they did not have viable social and economic foundations but were dependent on imperial patronage, यानी कि पूरी तरह से जो शिविर थे, जो इंपीरियल पेट्रोनेज था उसके ऊपर आधारित थे, ना कि किसी प्रकार से सामाजिक और आर्थिक। ये बर्नियर का एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। As in the case of the questions of land ownership, Bernier was drawing an over simplified pictures. तो जिस प्रकार से उन्होंने भारत के अंदर जो भारत के अंदर जो भूस्वामित्व के मुद्दे को एक्सप्लेन किया था, उसी तरह से उन्होंने यहाँ पर जो शहर हैं, जो नगर हैं, उनके उन बातों को यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश की उतने ही साधारण तरीके से। There were all kinds of towns, जबकि उस समय पर भारत में हर प्रकार के शहर थे, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग टाउन्स जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग यानी उत्पादन किया जाता था, व्यापारिक केंद्र थे, बंदरगाह शहर थे, सेक्रेड सेंटर्स थे यानी पवित्र स्थल थे, पिलग्रिमेज टाउन्स यानी कि तीर्थ स्थल थे। तो हर प्रकार के शहर थे, लेकिन इन्होंने अपनी ग्रंथों में इन चीजों को अलग प्रकार से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Merchants often had strong community. Bharat के शहरों के अंदर या भारत की जो व्यापारिक कम्युनिटीज थी उसमें जो मर्चेंट्स थे उनकी भी बहुत ही सही या मजबूत जो वर्ग है, सामाजिक वर्ग जो है, उसके बारे में भी मेंशन किया गया। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे, merchants often had strong community of kin ties and were organized into their own caste commutation bodies. In Western India these groups were called Mahajan and their chiefs the Seth. तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि व्यापारियों के अंदर जो समूह थे उनके ग्रुप या उनके हेड को क्या कहा जाता था, तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे सेठ। जैसे अहमदाबाद वगैरह शहर के बारे में मेंशन किया गया आपके एनसीईआरटी में कि वहाँ के जो व्यापारी वगैरह होते थे, व्यापारियों के जो लीडर हुआ करते थे उन्हें सेठ कहा जाता था। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे अब हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे और उसके बाद इस टॉपिक को फाइनलाइज या समाप्त करेंगे। ठीक है, चलो यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या है, the Mahajans were collectively represented by the chief of the merchant community known as. तो महाजनों का सामूहिक रूप से प्रतिनिधित्व व्यापारिक समुदाय के प्रमुख द्वारा किया जाता था, जिसे किस नाम से जाना जाता है? यानी व्यापारियों का जो समूह है, महाजनों का जो समूह है, उनके हेड को क्या कहा जाता है? तो सिंपल अभी हमने देखा था, इसको क्या कहा जाता है? सेठ कहा जाता है, सेठीस। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, the French philosopher Montesquieu used whose accounts to develop the idea of oriental despotism. तो यहाँ डिस्पोटिज्म it means फ्रांसीसी दार्शनिक मोंटेस्क्यू ने प्राच्य निरंकुशता के विचार को विकसित करने के लिए किसके खाते का उपयोग किया? मैंने बताया था ना, मोंटेस्क्यू और कार्ल मार्क्स ये प्रभावित हुए थे किसके ग्रंथों से? तो आंसर होगा फ्रेंकोइस बर्नियर से। तो फ्रेंकोइस बर्नियर के लेखों से ये लोग प्रभावित हुए थे। आगे बढ़ते हैं, Given below are two statements given by the foreign Ibn Battuta, one labelled as assertion and the another was reason. तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए गए असर्शन और रीजन के रूप में। Indian cities were very prosperous, भारतीय जो शहर थे वो काफी ज्यादा समृद्ध थे। Indian cities were densely populated, भारतीय नगर घनी आबादी वाले शहर थे। और आप सभी जानते हैं कि ये बातों को इब्न बतूता ने मेंशन किया और बताया कि भारत के जो शहर थे वो काफी समृद्ध थे और वो घनी आबादी वाले नगर हुआ करते थे। यानी कि both A and R are correct and R is the correct explanation of A. R A को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है। Which among the following was the chief barrier faced by Al Biruni in India? Al Biruni ने भारत, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में अल बरूनी के सामने मुख्य बाधा था? तो अल बरूनी के द्वारा जो बाधा किया, यानी जो बैरियर्स उसने जो बताए हैं उनके बारे में हमने जिक्र किया था। उसमें सबसे पहले तो भाषा का उसने जिक्र किया था और दूसरा उसने बताया था क्या, कि जो रिलीजियन और जो प्रथाएं हैं उसमें भिन्नता, ठीक है। तो इस हिसाब से the language एक तो हो गया, दूसरा क्या है religious practice, differences of religion and religious practices दो, और इसके अलावा तीसरा अभिमान भी था। तो तीन बाधाएं उसने बताई थी, और तो इसलिए हमारा आंसर क्या होगा, थर्ड होगा, बोथ 1 एंड 2, ठीक है। ओके, सो रोहन आपका आंसर करेक्ट है। दिलखुश ध्यान रखें दोनों चीजों को उन्होंने बाधा के रूप में बताया था, इवन उसने तो तीन बातें बताई थी जो मैंने एक्सप्लेन करी है। आगे बढ़ते हैं। According to Bernier one of the evil effects of the crown ownership of land was, Bernier के अनुसार भूमि के मुकुट स्वामित्व की बुराइयां प्रभावों में से एक क्या था? तो अब यहाँ पे बात की जा रही है according to Bernier one of the evil effects of the crown ownership of land, यानी कि राजा जो है वो भूमि का स्वामित्व होता है, लैंड का ओनर राजा होता है, तो उसका बुरा प्रभाव क्या है वो आपको बताना है, ठीक है। पहला है presence of ownership of land to the farmers, किसानों के लिए भूमि के स्वामित्व की उपस्थिति, ठीक है ना, किसानों के लिए किसानों के लिए भूमि के स्वामित्व की उपस्थिति, ये बात तो गलत है। दूसरा absence of ownership of land to the farmers, किसानों को भूमि के स्वामित्व का अभाव, ये बात एकदम करेक्ट हो जाती है, ठीक है। दूसरा पुअर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, चूंकि जमीनों के ऊपर किसानों का अधिकार नहीं है इसलिए वहां पे क्या होगा, पुअर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन होगा, ये दो चीजें। लार्ज अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट, बड़ी मात्रा में निवेश नहीं होगा। बड़ी मात्रा में निवेश क्यों नहीं करेगा किसान, क्योंकि उसको पता है कि लैंड तो उसको मिलना नहीं है। तो ये दो चीजें हैं जो कि एक प्रकार से दुष्प्रभाव है भूमि के ऊपर राजा के कंट्रोल के। तो आपका आंसर होगा 2 एंड 3, ठीक है। नेक्स्ट अगला question, from whose account we do get the existence of efficient postal system. Bharat में एक इफिशियंट पोस्टल सिस्टम विकसित हुआ था, इसके बारे में हमें किसके लेखों से जानकारी प्राप्त होती है, बताइए। इफिशियंट पोस्टल सिस्टम के बारे में जानकारी किसके लेखों से प्राप्त होती है? Ibn Battuta, Al Biruni, Francois Bernier या Marco Polo. So what exactly the correct answer guys, please reply me first, what is the right answer of this particular question. क्योंकि हमने ऑलरेडी कवर किया हुआ है, डिस्कस किया हुआ है कि भारत में काफी विकसित पोस्टल सिस्टम था और इस या डाक व्यवस्था थी जिसको एक्सप्लेन किया गया था, जिस उसमें बताया था ना मैंने कि राजाओं के द्वारा पोस्टल सिस्टम को व्यापारियों को आकर्षित करने के लिए काफी ज्यादा विकसित किया गया था। गुड आफ्टरनून प्रियंका भारती यहाँ पे जुड़ चुकी है। पंकज चौधरी आंसर ए बता रहे हैं, सॉरी फॉर the late, कोई बात नहीं Priyanka. Okay, so the correct answer is Al Biruni. Al Biruni नहीं होगा गाइस, इसका आंसर क्या होगा, इब्न बतूता होगा। इब्न बतूता ने भारत में इस ये जो डाक सिस्टम है उसको एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आपका ए होगा, सभी लोग गलत आंसर दे रहे हैं। हाँ रोहन अब आपका आंसर करेक्ट है, ठीक है। दिलखुश सी बोल रहे हैं, धर्मेंद्र कुमार, थोड़ा सा ध्यान से आप लोग देखा करिए चीज़ों को, बहुत बहुत ही मिनिमम कॉन्सेप्ट, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है, बस उनको काफ़ी ज़्यादा डिस्कस ज़्यादा किया गया, ठीक है, बस आपको उतने कॉन्सेप्ट याद रखना है। चलिए दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा जो सारा सेशन था, डिस्कशन था, वो फाइनली कंप्लीट होता है। अब हम मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए बने रहें cuet wallah पर। Thank you so much.
PDF sir को भेज देना। ठीक है।